गुटिनिंग अरिबडी लेट्स क्रैक यूपियसी जीसी हिंदी में आप सभी का भरपूर स्वागत है हम बात्चीत करने जा रहे हैं 2022-23 के विद्यारतियों के लिए और 2021 के विद्यारतियों के लिए भी रक्षा प्रोध्योगी की डिफेंस टेकनोलोजी साइनस एंड टेकनोलोजी की एक महत्वपूर्ण यूनिट और यूट्यूब में पहली बार पहली बार डिफेंस टेकनोलोजी की क्लक्षा शायद आप पहली बार हमारे माध्यम से यूट्यूब पर देख पा रहे होंगे क्योंकि डिफेंस टेक्नलोजी के पहले मैंने केवल एक और चैनल पर लिया था लगबग 2016 में और अब तो 5 साल हो चुके हैं तो इसका सिंपल सा तात्पर है कि अब तो दुनिया बदल चुकी हैं तो आईए शुभारम करते हैं डिफेंस टेक्नलोजी का संग्शिप्त में कुछ छोटी जानकारियों के साथ सबसे पहले तो एक्जाम रस एक्सक्लूजीव चैनल हैं इसे भी आप जॉइन कर दीजे सब्सक्राइब नहीं क्या है तो सब्सक्राइब कर दीजेगा और इस समय आ अगर आप इस समय लेते हैं तो फोर इन वन का ओफर हैं प्रिंटेड नोटस आपको मिलते हैं मेगा सब्सक्रिप्शन ओफर मिलता हैं अपने किसी भी प्रकार की आर्थिक प्रॉब्लम के लिए दो विकल्प है लोन की सुईदा भी है आपके पास और स्कॉलर्शिप टेस् कर रहे हैं यदि आप आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन इस समय ले रहे हैं और यदि आप ऑप्शनल का जोगराफी का प्लानिंग कर रहे हैं तो जोगराफी ऑप्शनल की क्लास दस जून से हम स्टार्ट कर रहे हैं उस क्लास को भी आप जोईन कर सकते हैं इंडियास बेस्ट जो इस समय आइकॉनिक हैं बेहतरीन मेंटर्स आपको अवेलेबल होंगे जो आपको 100 इस्टुडेंट्स की बेच बन रही है आइकॉनिक में जिसमें केवल 20 सीटे बची हैं बारा मही से कई सारे बैच स्टार्ट किये जा चुके हैं सब्सक्रिप्शन के साथ साथ यदि मान लीजा आपको स्कॉलर्शिप टेस्ट से जुड़ना है तो हर अविवार को आप कॉमबेक टेस्ट के माध्यम से भी अपने सब्सक्रिप्शन की फीज को कम कर सकते हैं साथ जून को जी हाँ साथ जून को फाउंडेशन कोर्स दो हजार बाईस और दस जून को जोग्राफी ऑप्शनल का बैच स्टार्ट हो रहा हैं जिसके साथ अपने दो हजार इकीस बाईस और तेईस की प्लानिंग आप कर सकते हैं MK live refer code यूज करते चलिए आज हम क्या क्या और क्वर करेंगे तो आज हम क्वर करेंगे सबसे पहले थल से न परिचय परिचय के बाद थल से न वायू सेना, नौ सेना, मिसाइले कितने प्रकार की भारत में हैं, भारत का परमानू कारेकरम, वेश्वीक निशस्त्री करन की जितनी भी संधिया हैं, वेश्वीक निशस्त्री करन की संधिया, भारत के रक्षा शेत्र में, FDI, करंट अफेर और नवीन शब्दावली, Defense Technology का मतलब होगा सबसे पहले तो हम परीचय पर बातचीत करेंगे हमारे देश में सेना के तीन हिस्से हैं चौती सेना की बात चल रही है जो Digital Army बनेगी जो हमें साइबर सुरक्षाओं से मदद करेगी रक्षा करने में लेकिन अभी हमारे देश की तीन सेनाएं हैं थल सेना, वायू सेना, नव सेना, मिसाईलों का वरगी करन, भारत में परमानू कारेकरम, वेश्विक निशस्त्री करन की कितनी संदिया हैं भारत में रक्षा, शेत्र में FDI, करंट अफेर और नवीन शब्दावली तभी लोग ज़रा ध्यान से देखते चलिएगा डिफेंस टेकनोलोजी का जनरली मटेरियल आप लोगों को मैं बता दू कि कही पर भी किसी भी किताब में बिल्कुल अप्टू डेट और एक जगह पर नहीं मिलेगा इसलिए आज की कक्षा का जो पीडियप होगा या आज की कक्षा का जो कॉंटेन होगा इसे आप लोगों को बड़िया से समाल के रखना है या आपका स्टैटिक पूरा पोर्शन कवर कर देगा और जैसे जैसे लाल लालियो करंट अफेर की बात आएगी तो इसमें आप करंट अफेर को जोडते चलेंगे जो 2022-23 के विध्यारती है साइंस टेक्नलॉजी में पहली यूनिट वो कवर करेंगे डिफेंस टेकनलॉजी रक्षा पुर्धियोगी की को तो जिन लाल लालियों का 2022-23 का लक्ष है जिन लाल लालियों का 2021 का लक्ष है ये defense technology बिलकुल A to Z फर्ष से लेकर अर्ष का सिलेबस हम कवर कर रहे हैं शुरू से शुरू करते हुए अंतिमिस्तर तक की बात हम इसमें करेंगे सारे पहलूओ को एक ही कक्षा में कवर करने का प्रयास करेंगे तो आईए शुभारम करते हैं आज के इस महायुद्ध का सबसे पहले परीचय भूमी का भारत सरकार भारत के प्रतेक भाग की सुरक्षा सुनिशित करने के लिए उत्तरदाई हैं भारतिय शस्त्र सेनाओ की सर्वोच्च कमार भारत के राष्टपती के पास होती है तो हमारे स सेनाओ का प्रमुक या सर्वोच्च राष्टपती होता है राष्ट की रक्षा का दाईत्वक केंद्रिय मंत्री मंडल के पास होता है और केंद्रिय मंत्री मंडल में इसका निर्वहन रक्षा मंत्राले के माध्यम से किया जाता है तो राष्टपती हमारे तीनों सेनाओ का प्रमूख होगा और राष्टपती जो कार्य पालीका का भी प्रमूख हैं तो कार्य पालीका में रक्षा मंत्राले डिफेंस मिनिस्टर और बहुती महत्वपुर्ण मंत्राले हैं जो कैबिनेट होता है कैबिनेट का हमेशा ही रक्षा मंत्राले का जो भी मंत्री होगा वो सद प्रमुक मंत्राले होते हैं तो डिफेंस का भी अपने आप में एक बहुत ही अलग महत्व माना जाता है उलेकनिये की रक्षा मंत्राले केवल केंद्री स्तर पर होता है राज्यों के संदर्ब में इस प्रकार का कोई मंत्राले नहीं होता क्योंकि इसकी पूरी जिम्मेदारी क केंद्र सरकार की हैं तो किसी भी राज्य में कोई डिफेंस मिनिस्ट्री नहीं होती हैं हर राज्य के सुरक्षा का दाईत्व भी केंद्र सरकार के पास हैं यह exclusively केवल केंद्र सरकार का ही जिम्मेदारी मानी जाती हैं रक्षा मंत्राले सशस्त्र बलो को देश की रक्षा के सं करता है हमारे भारतिय सेना का प्राथमिक उद्देश है राष्टिय सुरक्षा मतलब हमारे देश की पूरी तरह से सीमाओं की रक्षा करना राष्ट की एकता को सुनिश्चित करना राष्ट कर बहारी आक्रमन और आंतरी खत्रों से भी बचाना तीमाओं पर शांती और सुरक लेकिन जब भी हम भारतिय सेना की बात करते हैं तो वह थल सेना ही मानी जाती हैं क्योंकि जनरली युद्ध में पहली पंक्ती का पहली पंक्ती इनी की मानी जाती है थल सेना की इसलिए जब भी हम भारतिय सेना कहते हैं तो हमारे दिमाग में थल सेना आती हैं वायू सेना और नौ सेना जनरली हमारे दिमाग में बाद में आएगी लेकिन पहली हमेशा थल सेना आती है क्योंकि हमारे सेना की पहली पंग्ती थल सेना ही होती है भारतिय थल सेना के प्रशाष्मिक और सामरिक कार्य संचालन का नियंत्रन थल सेना द्यक्ष करता है और भारतिय सेना को अधि तर थल सेना ही समझा जाता है या ठीक भी है क्योंकि रक्षा पंग्ती में थल सेना का ही प्रथम और प्रधान स्थान है जैसे किसे वैसा समझिएगा वही जैसे गरीब बच्चा होता है जिसने अपनी जिन्दगी में ज्यादा टाइप के भिस्किट नहीं देखे होते तो भि अप्लब होता है थल सेना वायू सेना और नौ सेना हम कह सकते कि मिलिटरी एयर फोर्स और नेवी अगर हम बात करें थल सेना की तो थल सेना अध्यक्ष थल सेना का सबसे प्रमुक्पद माना जाता है जरा ध्यान से देखते चलिएगा धन्यवाद इदर ध्यान देना अभी थल सेना की छे कमान है थल सेना की छे कमान है पश्चिमी कमान शिमला में है उत्तरी कमान उधमपुर में है मध्य कमान लखनव में है पुर्वी कमान कोलकत्ता में है दक्षिनी कमान पूने में है और दक्षिन पश्चिमी कमान जयपूर म मैं इसे याद रखने का तरीका बता दे रहा हूँ तो याद रखने के लिए क्या करिए एक भारत का मैप बना लेते हैं और इस भारत के मैप में जो दक्षिनी कमान है वो पूने में है दक्षिनी कमान दक्षिनी कमान पूने में है पुर्वी कमान कोलकता में है पुर्वी कमान कोलकता में है पस्षिमी जो कमान है पस्षिमी कमान रियल में शिमला में है पस्षिमी कमान शिमला में है भली वो शिमला पस्षिम में ना हो उत्तरी कमान उधमपुर में है उधमपुर में है जैसे की बड़ी बड़ी शाखाय मानके चलिएगा तो उत्तरी कमान उधमपुर में है तो उत्तर उधमपुर दक्षिन पूने पूर्व कोलकत्ता पश्षिम शिमला पर इसके अलावा दो और कमान है एक तो मध्य कमान है लखनव में एक मध्य कमान है लखनव में उत्तर प्रोदेश क की राजधानी और दक्षिन पश्षिमी कमान हैं एक दक्षिन पश्षिमी कमान जिसे हम कह सकते हैं कि दक्षिन पश्षिमी कमान हम कहेंगे कि जैपूर में हैं राजस्थान की राजधानी तो उत्तरी कमान उधमपूर, दक्षिनी कमान पूना, पुर्वी कमान कोलकत्ता, पश्शिमी कमान शिमला, मद्य कमान लखनव और जैपूर में दक्षिन पश्शिम के बीच में, दक्षिन और पश्शिम के बीच में हम कहेंगे कि जैपूर को दक्षिन पश्शिमी कमान कहते े हैं तो क्या थल सेना की छे औमान याद हो गई हैं उपर उधमपूर जम्मू में महाराश्ट में पुना कोलकता शिमला लखनौ डक्षिन पशिम जय पूर रटी होनी चाहिए कोई दिक्कत नानी चाहिए उधमपूर पूने कोलकता शी लखनव जैपूर छे कमान है अब भारत में एक नया पद आ गया है पहले तीनों सेनाओं में कॉडिनेशन नहीं होता था तो तीनों सेनाओं में कॉडिनेशन को मजबूत करने के लिए तीनों सेनाओं के बीच में कम्युनिकेशन को बेहतर करने के लिए चीप आप डिफेंस स्टाप CDS का पद भारत में बनाया गया है 2019 में केंद्रिय मंत्री मंदल ने देश में उच्छ रक्षा प्रबंधन में चीप आप डिफेंस स्टाप CDS के पद के स्रजन को मनजुरी दे दी हैं यह भारत की जल थल वायू सेना के एकी करन में महतुपुन भूमी का निभाता है और आपस में उनके संपर्कों को इस्थापित करता है सीडियस का गठन रक्षा मंत्राले के तहत किया गया है वो उसके सचीव के रूप में कार्य करता है जनरल विपिन रावत देश के पहले चीप आप डिफेंस स्टाप नियुक्त किये गए हैं जनरल विपिन रावत हमारे थल सेना में सबसे जैसे कि हमारे इसमें प्रशाचन में आप लोगों ने पुलिस वालों में सुना होगा कि सब इंस्पेक्टर फिर इस्पेक्टर फिर इसी टाइप से हायार की होती है ऐसे चो फिर हम कह सकते हैं कि DSP फिर SP या Additional SP फिर SP ऐसे कई पद होते हैं तो वैसे हमारे थल से नामे Lieutenant वैसे हवलदार सुभेदार वो भी होते हैं लेकिन थोड़ा सब इंस्पेक्टर लेवल से अगर हम शुरुवात करे या अगर हम बात करे तो Lieutenant फिर Captain जैसे Captain को कई लोग बहुत बड़ा पत समझते हैं लेकिन reality में reality में याद रखेगा कि Lieutenant Colonel और Colonel जैसे पद SP के बराबर के हैं Colonel जैसा पद SP के बराबर का है पर क्या होता है कि हम लोगों ने सेना के बारे में जितना सुना है तो कई लोगों को ऐसा लगता होगा कि जो सेना का Captain है मतलब इधर SP के बराबर होगा तो नहीं SP पद प्रशाशनिक में जितना ताकतवर हैं जितनी शक्ति शाली पद हैं उतनी बात Colonel और Lieutenant Colonel के पद की आती हैं शायद आप में से कई लोगों को आज पहली बारी पता चलेगा कि SP का जो पद हैं वो बहुत बड़ा पद हैं क्योंकि प्रशाशनिक हाँ सेलरी के मामले में सेलरी के मामले में भली आप कह सकते लेकिन शक्तियों के मामले में क्योंकि Colonel DM को मतलब जिस जगह जिस शेत्र का करनल होता है जिस कमान का करनल होता है वो वहां के DM को रिपोर्ट करता है तो Colonel DM को रिपोर्ट कर रहा है तो जनरली वो SP के बराबर का पद मान जाता है तो लेप्टिनेंट लेप्टिनेंट से बनते हैं कैप्टन कैप्टन से बनते हैं मेजर मेजर से बनते हैं लेप्टिनेंट करनल करनल लेप्टिनेंट करनल से करनल फिर ब्रिगेडियर फिर मेजर जनरल फिर लेप्टिनेंट जनरल फिर जनरल और फिल्ड मार्शल ले तो वर्तमान में जनरल भारत की सेना का सर्वोच चरेंख है और लेटिनेंट जनरल भारत की सेना में दूसरा सर्वोच चरेंख है तो सीडियस के अंडर में जो थल सेना अध्यक्ष जिसे हम कह रहे हैं वो जनरल कहलाएगा जनरल ने तो पहले फिल्ड मार्शल उससे भी पधे था पद्ध होता था फिल्ड माडशल तो जनरल अब बढ़ा पद है जनरल बढ़ा पद है आए तो थल सेना के पास मेनली हतियारों के रूप में बंदू के भी होती है लेकिन हमारे इसमें बंदूकों पर उतने कोई सवाल नहीं आते रेरली पूरे दस सालों में पूरे भारत के किसी एक्जाम में पूछा जाए मेंली जो सवाल आते हैं वो मिसाइलों पर आते हैं थल सेना वायू सेना और नौ सेना के पास कई प्रकार की मिसाइले पहले तो इन मिसाइलों को देखते हैं तो थल सेना मिसी के साथ खतम कर देंग फिर वायू सेना आएगी तो वायू सेना में लडाकू विमान, हेलिकॉप्टर और ड्रोन के बारे में पढ़ना है, नौ सेना में हमें विमान वहां कोत और पंडुब्यों के बारे में पढ़ना है, तो सबसे पहले थल सेना में हम मिसाइलों पर चर्चा कर रहे हैं, क्योंकि म थल सेना को ही सेना की मुख्य पंग्ती माना जाता हैं तो आई ये लाल लालियों जानने की कोशिश करते हैं थल सेना के बारे में मतलब मिसाइलों के बारे में मिसाइलों का वर्गी करन कई आधार पर किया जाता हैं मार्ग के आधार पर मारक दूरी के आधार पर प्रक्षेप करन कई आधारों का हैं सारे हतियारों के बारे में भी हम जानेंगे बस आप चीजों को देखते चलिएगा क्योंकि कई बार इस प्रकार के सवाल इसमें सीधे बनते हैं कि मारग के आधार पर कितनी मिसाइले होती हैं मारग दूरी के आधार पर प्रक्षेपन और लक्ष के प्रूज और बेलास्टिक मिसाईल जो बेलास्टिक मिसाईल होती हैं वह जब छोड़ी जाएगी तो वह वायू मंडल में छोग मंडल तक जाएगी छोग मंडल तक लगबग 18-20 किलोमीटर उचाई तक जाएगी और फिर जहां जाना हो वहां पर लक्ष पर गिर जाएगी ऐस प्रूज जो बेलास्टिक मिसाईल की खासियत है कि यह मिसाईले काफी लंबी दूरी के लक्षों को भी भेद सकती है लंबी दूरी का अभिप्राय लाल लालियो आठ हजार किलोमीटर दूर तक के भी लक्ष को ग्यारा हजार किलोमीटर दूर के लक्ष को भी किसी एक जगह से लक्षित करते वे भेदा जा सकता है बिना किसी हवाई जहाच के केवल मिसाईल ही इतनी दूरी तय करेगी और लक्ष जहापर है वहां पर टार्गेट करेगी पर बेलास्टिक मिसाइल का प्रॉब्लम ये है कि यह जब उचाई पर चली जाती है तो राडार सिस्टम, जो राडार सिस्टम होता है, जरा फुल फार्म लिखना कमेंज में तेजी से लाल लाली हो, देखे जरा राडार कितने लोगों ने थोड़ा बहुत भी पढ़ाई की है, राडार सिस्टम में डिटेक्ट हो जाती है, सोनार सिस्टम होता है जैसे पानी के लिए, वैसे सोनार सिस्टम का बता देता हूँ, मैं साउंड नेविगेशन एंड रेंजिंग, साउंड नेविगेशन एंड रेंजिंग, साउंड नेविगेशन एंड रेंजिंग की बात आती हैं, तो वैसे ही, राडार के लिए क्या यूज़ करते हैं, रेडियो डिटेक्षन एंड रेंजिंग बहुती बढ़िया आर्वी कलमाडी रेडियो डिटेक्ष्न एंड रेंजिंग तो ये जो राडार होते न दुश्मन उस राडार से इसको डिटेक्ट कर दिता है और हवा में खतम कर सकता है तो बेलास्टिक मिसाइल का प्लस पॉइंट है लंबी दूरी माइनस पॉइंट है कि राडार से डिटेक्ट होता है तो बेलास्टिक मिसाइल को अगर आप देखना चाहे चित्र के रूप में तो ऐसी चलती है ये ये बेलास्टिक मिसाइल है और जो cruise missile होती है वो cruise missile बिलकुल सतह के साथ चिपकती हुई चलती है तो cruise missile का जो plus point है जो cruise missile का plus point है कि इसे radar detect नहीं कर सकता है इसे radar detect नहीं कर सकता है हाँ लेकिन जो सबसे बड़ा negative point है कि आप इससे लंबी दूरी की बात नहीं कर सकते क्योंकि फिर लंबी दूरी के लिए पूरा मैदानी भागोना चाहिए पठार परवत नहीं आने चाहिए क्योंकि ये बिल्कुल सतह के parallel चलती हुई जाती है और इसे कहते हैं भूलो दागो और भूलो दागो और भूलो क्योंकि इसका मतलब न केवल निशाना अचूक होता है बलकि ये radar के दूरा detect नहीं होती है तो लक्ष को भेद करिया आती है लेकिन ड्रॉबे क्या है यह ज्यादा लंबी दूरी की नहीं बनाई जा सकती क्योंकि यह सतह के parallel चलती है तो बेलास्टिक लंबी दूरी की और परवलाय कारपत होता है राडार से detect हो जाती है क्रूज मिसाइल राडार से detect नहीं होती है दागो और भूलो मिसाइल कहलाती है लेकिन लंबी दूरी की मारक शमता नहीं होती है ऐसी मिसाइले जो वर्टीकल गमन करते हुए वायू मंडल को पार कर जाती और लक्ष के उपर पहुचने के बाद गुरुत्विय बल से नीच गिरती है बेलास्टिक मिसाइल की सबसे बड़ी समस्या है कि वह दुश्मन के राडार से पहचान कर ली जाती है और रास्ते में समाप्त की जा सकती है लेकिन बेलास्टिक मिसाइले लंबी दूरी तक मारक शमता रखती है भारत की अधिकतर मिसाइले बेलास्टिक प्रकार कि हैं इस प्रकार से आप वैसे लोगों ने देखा होगा हमारे देश में एक मूवी है तिरंगा उस तिरंगा मूवी को में पहली बार मिसाइलों को दिखाया गया था ऐसा मुझे नहीं लगता कोई भारती होगा जितने तिरंगा मूवी ना देखी हो क्रूज मिसाइले ऐसी मिसाइले जो भूमी के समानांत्र गती करती है तथा दुश्मन के रडार द्वारा नहीं पहचानी जाती लेकिन ऐसी मिसाइले लंबी दूरी की मारक शम्ता नहीं रखती है तो cruise missile की खासियत हैं दागो और भूलो लेकिन cruise missile लंबी दूरी की मारक शमता नहीं रखती है फिर दूसरा है मारक शमता के आधार पर कि कितने दूरी तक वो मार सकती हैं उसके आधार पर missile पांच प्रकार की होती है रन्नितिक missile जिने टेक्टाइल मिसाइले कहते हैं शौट रेंज बेलास्टिक मिसाइले चौट रेंज बेलास्टिक मिसाइले मीडियम रेंज बेलास्टिक मिसाइले या इंटरमीडियट बेलास्टिक मिसाइले लॉंग रेंज बेलास्टिक मिसाइल और Intercontinental Ballastic Missile तो अगर हम बात करें तो मारक शम्ता मतलब जनरली लंबी दूरी की मारक शम्ता तो बेलास्टिक मिसाइलों की होगी इसलिए ये पूरा वरगीकरन बेलास्टिक मिसाइलों का है बाकि टेक्टिक मिसाइलों में बेलास्टिक भी आती हैं और टेक्टिक मिसाइलों में क्रूज मिसाइल भी आती हैं लेकिन टेक्टिक मिसाइलों में मुख्य रूप से क्रूज मिसाइल आएगी जिनकी मारक शम्ता ज्यादा से ज्यादा 300 किलोमीटर तक रहेगी मतलब यदि टेक्टिक मिसाइल का हमें उपयोग करना है मेरे लाल लालियो तो जहा सीमावर्ती शेत्र होगा जो भारत का सीमावर्ती शेत्र होगा उस सीमावर्ती शेत्र पर हमें रणनीतिक मिसाइले लगानी पड़ेगी लेकिन बेलास्टिक मिसाइले हम भारत के किसी भी जगह से दाग सकते हैं और कही पर भी कही से भी हमला करने के लिए भेश सकते हैं क्योंकि बेलास्टिक मिसाइलों की रेंज काफी लंबी होती हैं तो जो टेक्टिक मिसाइले होती हैं वो जनरली युद्ध वाले शेत्र में क काम करती हैं टेक्टिक मिसाइले या स्ट्राटिजिक मिसाइले भी कहते हैं ऐसी मिसाइले जिनकी मारक शमता 300 किलोमीटर या इससे कम होती हैं रन्नितिक मिसाइले कहलाती हैं इनका उप्यों करने के लिए इन्हें युद्ध इस्तल तक लाना पड़ता हैं लगुदूरी की ब रुत्वी दो मिसाइले इसमें रखी जाती है तो भारत की अगनी शोर्य मिसाइल इस प्रकार की मिसाइल है जो तीन सो से हजार किलो मीटर तक की मारक शम्ता रखती है मद्यम दूरी की बेलास्टिक मिसाइल मिडिल रेंज बेलास्टिक मिसाइल 1000 से 3000 विलास्टिक मिसाइल बेलास्टिक मिसाइल आइसी मिसाइल जिनकी मारकशंता 5500 किलोमिटर से अधिक होती हैं, उन्हें इंटर कॉंटिनेंटल इंटर कॉंटिनेंटल बेलास्टिक मिसाइल कहते हैं जैसे भारत की अगनी पाच और अगनी छे यहां एक छोटा सा जगडे वाला बिद्दु बता रहा हूँ Actually, अंतर रास्ट्य परिभाशा कहती है कि अगर किसी मिसाइल की रेंज 5500 किलोमीटर है तो ही वह इंटर कॉंटिनेंटल बिलास्टिक मिसाइल है या इससे ज्यादा है भारत की जो अगनी पाच है ने मेरे लाल लालियो अगनी पाच जो है इसकी रेंज 5000 किलोमीटर की है तो रियल में ICBM के अंतरगतिय नहीं आनी चाहिए या आनी चाहिए थी लॉंग रेंज बिलास्टिक मिसाइलों में पर ये इंटर कॉंटिनेंटल बिलास्टिक मिसाइल में नहीं आनी चाहिए थी लेकिन हमारे देश के रक्षा मंत्रा लेने डिफेंस मिनिस्ट्री ने इस मिसाइल को इंटर कॉंटिनेंटल बेलास्टिक मिसाइल घोशित किया है इसलिए अगर आपसे पूचा जाए कि ICBM प्रकार की कौन सी भारत की मिसाइल है तो वो अगनी पाच हैं पर इंटरनेशनली भारत के पास अभी ICBM वाली डेवलप हो रही हैं अगनी छे अंतर राश्टि स्तर पर 5500 किलोमीटर की रेंज को ही इंटर कॉंटिनेंटल माना जाता हैं लेकिन भारत में 5000 को भी हमने इंटर कॉंटिनेंटल माना हैं इसलिए अगर तुम्हारा एक्जामिनर अब्जेक्टिव सवाल पूछे कि भारत में ICBM प्रकार की मिसाइल कोन सी हैं तो अगनी पाच को मान लेना जिसकी रेंज 5000 किलोमीटर तक की है हां अगनी छे की रेंज लगबग हम 8000 किलोमीटर से 11000 किलोमीटर कर रहे हैं तो अगनी छे तो ग्यारेंटेड ICBM में आएगी लेकिन अभी वो डेवलप नहीं हुई है अगनी पाच डेवलप हो चुकी है फिर प्रक्षेपन और लक्ष के स्थान के आधार पर सतर ते सतर मार करने वाली मतलब जमीन से दागा और जमीन पर सतर से हवा में मार करने वाली जमीन से द जागा और हवाई जहाज लडाकू विमान हेलिकॉप्टर या ड्रोन को खतम करेगी हवा से हवा में मार करने वाली फाइटर प्लेन चला रहे हैं आजकर हमारे देश में मीडिया करमी भी फाइटर प्लेन चलाते हैं तो फाइटर प्लेन जब चला रहे हैं तो फाइटर प् जो टेंक को खत्म करती हैं और सबमरीन मिसाइल जो कि पंडूभी ओं में यूज की जाती है नौ सेना के माध्यम से जो अंदर पंडूभीया गाजी मुवी देखी ओगी गाजी मुवी तो जो पंडूभी यो पर अटेक करने के लिए यूज की जाती उन्हें कहते सब मरीन मिसाईले तो सता से सता मार करने वाली पर आ जाते हैं सता से सता मार करने वाली मिसाईल पृत्वी और अगनी की हैं जो सता से सता पर मार करेगी सता से छोड़ी जाएगी और किसी सता पर मार करेगी सता से हवा मार करने वाली त्रिशूल और आकाश हैं जो जमीन से छोड़कर लडाकू विमान खतम कर सकती हैं हवा से हवा में मार करने वाली अस्त्र मिसाइल है भारत के पास अस्त्र हवा से हवा में मार करने वाली अस्त्र मिसाइल हैं त्रिशूल और आकाश जो है वो सतर से हवा में हव से हवा में अस्त्र मिसाइल हैं एंटी टैंक मिसाइल है भारत के पास नाग जो जाएगी और टैंक को खतम करेगी आप लोगों ने देखा होगा हमारे देश में एक मूवी बनी थी बॉर्डर तो सुनिल शेटी वाला वो सीन याद करिए जिसमें सुनिल शेटी साहब अब अंतिम विदाई लेते हुए अपने हाथ में बम लेकर बिल्कुल टैंक पर जम करते हैं तो उस तरीके से खुद भी खतम होते हैं और टैंक को भी खतम करते हैं तो ऐसे ही टैंक को खतम करने वाली मिसाइल है नाग और हेलिकॉप्टर से अगर लॉंच की जाए तो उसे कहते हैं हेलीना हेलीना भी नाग मिसाइल हैं लेकिन हेलिकॉप्टर से लॉंच करने के कारण उसे कहते हैं कि वो तो फिर से रिपीट कर रहे हैं बेलास्टिक और क्रूज मिसाइल लाल लालियो जो बेलास्टिक मिसाइले होती है वो बेलास्टिक मिसाइले वायू मंडल में उपर तक जाएगी और फिर नीचे गिरेगी ये बेलास्टिक मिसाइल है लंबी दूरी इसकी खासियत है लेकिन ड दुसरी cruise missile है जो दुश्मन के द्वारा detect नहीं होती है पर लंबी दूरी तक नहीं जा सकती है और बिल्कुल सतर के parallel चलती से दागो और भूलो missile कहते हैं। लेकर 3500 km तक की range हो तो उसे कहतें long range ballistic missile अगर साड़े 5000 km से ज्यादा की range हो लाल लाली हो तो intercontinental ballistic missile कहला ती है पर missile का एक और वर्गिक्रन है हवा से हवा में मार करने वाली हमारे देश में अस्त्र है सतह से हवा में मार करने वाली आकाश और त्रिशूल है जो सतह से हवा में मार करेगी सतह से सतह मार करने वाली पृत्वी है अगनी है अगनी है इंटी टैंक मिसाइल है जो टैंक को खतम कर देती है नाग है यदि हेलिकॉप्टर से चलाया जाये तो इसी को हेलिना कहते हैं और पानी के अंदर जो भी पंडुब्या होती हैं उन्हें खत्म करने वाली मिसाइलों को कहते हैं स्थब मरीन मिसाइले स्थब मरीन मिसाइले हमारे देश में के सीरीज की हैं अब्दुल कलाम के नाम पर के सीरीज की मिसाइलों के रूप में इनका नाम रखा गया है तो क्या सभी लाल लालियों को मिसाइले बिलकुल याद हो गई या नहीं एक बार तेजी से कमेंट्स करिएगा मिसाइले याद हो चुकी हैं मिसाइलों के बारे में क्लियारिटी आ चुकी हैं पूरी तरह से बहुती बढ़िया, मिसाइलों के बारे में क्लियारिटी आ चुकी है, सब मरीन में K-Series प्रकार की मिसाइलों को सब मरीन मिसाइले हमने का नाम दिया है, गती के आधार पर मिसाइले तीन प्रकार की होती है लाल लालियो, एक होती है सब सोनिक, सब सोनिक, ऐसी मिसाइले जिनक स्पीड एक मैक से कम होती है सर ये एक मैक क्या है आये लाल लालियो एक मैक का मतलब होता है 332 मीटर पर सेकन 332 ही क्यों क्योंकि ये ध्वनी की गती होती है वायू में वायू में जो ध्वनी है वो इतनी रप्तार से जाती है तो लाल लालियो यदि किसी मिसाइल की गती 332 मीटर पर सेकंड से कम है तो उसे कहते सबसोनिक क्योंकि इसे एक मैक कहते तो एक मैक से कम वाले को कहते हैं सबसोनिक और सोचे कि कोई मिसाइल की रफ्तार इतनी हो कि मिसाइल की आवाज तुम तक पहुचे उसके पहले मिसाइल पहुच जाए तो उसे कहते हैं सूपर सोनिक मिसाइल की आवाज तुम तक पहुचे उससे पहले मिसाइल पहुच जाए तो उसे कहते हैं लाल लालियो सूपर सोनिक उसे कहते हैं सूपर सोनिक मिसाइल जिनकी रफ्तार एक मैक या उससे अधिक होती हैं मतलब 332 मीटर पर सेकन या उससे ज्यादा लेकिन अगर किसी मिसाइल की गती 5 मैक या उससे ज्यादा हो जाए तो अब उसे कहते हैं हाइपर सोनिक मिसाइल इस रफ्तार की मिसाइल को राडार डिटेक कर भी ले तो भी जब तक राडार डिटेक करके दुश्मन अपने आपको रक्षा करने की कोशिश करेगा तब तक मिसाइल काम कर चुकी होगी क्योंकि उसकी रफ्तार हाइपर सोनिक है हाइपर सोनिक मिसाइल का प्लस पॉइंट क्या है कि राडार डिटेक कर भी ले लेकिन जब तक राडार डिटेक करके सेना उसकी जवाबी कारवाई की तयारी करेगी तब तक तो हाइपर सोनिक अपना काम कर चुकी होगी तो गती के आधार पर मिसाइले सबसोनिक सुपर सोनिक और हाइपर सोनिक मिसाइले मानी जाती है आँ ये ज़रा देखते हैं लाल लालियो भारत में जो मिसाइलों को डेवलप करने वाली संस्ता है या भारत में जो रक्षा पर पूरी तरह से रिसर्च करने वाली संस्ता हैं वो हैं DRDO रक्षा अनुसंधान एवं विकाज संगठन Defense Research and Development Organization Ministry of Defense के अंतरगत DRDO भारत सरकार के रक्षा मंत्राले के प्रशाशनीक नियंत्रन के अधीन हैं 1958 में इसका निर्मान किया गया था यह भारत में वैसे ही काम करती है जैसे अंतरिक्ष के लिए इसरो काम करती है वैसे रक्षा के लिए DRDO काम करती हैं पर इसके अलावा ये कई ओर जगह काम करती है हमारे रेलवे में जो बायो ट्वाइलेट बनाए गए है वो DRDO की देन है और जो सफेद डाक की बिमारी होती है उस ल्यूकोडर्मा बिमारी के लिए ल्यूसकिन नामक दवाई भी DRDO ने बनाई है और अभी ज़रा कमेंड्स करन कोवीड कोरोना के लिए भी DRDO ने एक दवाई बनाई है क्या नाम रखा है उस दवाई का जो की DRDO ने कोवीड की बिमारी के लिए बनाई है तो दवाईयों में भी कई जगर DRDO मदद करता है कई सामाजिक कार्यों में भी DRDO का सीधा योगदान है लाल लालियो DRDO तो कई काम क देखते हैं अब भारत में मिलने वाली मिसाइलों के बारे में संग्षिप्ट वर्नन 2DG, 2DG, 2DGs का जो नाम रखा गया है बिलकुल, बिलकुल 2DG नाम रखा गया है आए जरा ध्यान से सुनिएगा भारत में मिलने वाली मिसाइलों में सबसे पहले हम देखते हैं कि आखिर मिसाईलों की जरुवत क्या पड़ी अप कहानी सुनना भारत की आजादी 1947 में हुई आजादी के 25 वर्ष की अगर हम बात करें तो लगभग 1971 तक की ही बात देख लो तो भारत ने तीन बार लडाईया देखी 1961-62 चीन के साथ, 1965 पाकिस्तान के साथ, 1971 बांगलादेश की आजादी बांगलादेश की आजादी में भारत की भूमी का 25 वर्षों में जिस देश ने तीन युद्ध देख लिये उस देश को ये बात समझ में आ गई कि यदि भविश्य में अपने आपको मजबूत बनाना है तो हमें मिसाइलों को डेवलप करना पड़ेगा तब इंद्रा गांधी ने 1978-79 में एक प्रोग्राम लॉंच किया जिसका नाम था Integrated Guided Missile Development Program एकी कृत निर्देशित मिसाइल विकास कारेकरम 1978-79 में इस कारेकरम की शुरुवात हुई इस कारेकरम के तहत कलक्ष रखा गया कि भारत पाच मिसाइलों को विक्सित करेगा जिसे याद रखने की ट्रिक्स है पटना प्रुत्वी अगनी त्रिशूल नाग आकाश समाप्त किया गया मतलब अधूरा नहीं छोड़ा समाप्त किया गया लेकिन 2008 में मिसाइलों के डेवलप्मेंट प्रोग्राम में हमने एक नया प्रोग्राम लॉंच किया अगनी मिसाइल अगनी मिसाइल डेवलप्मेंट प्रोग्राम जो अभी भी चल रहा है जिसके तहत अगनी 3, अगनी 4, अगनी 5 और अगनी 6 का विकास किया जा रहा है तो 2008 से भारत में अगनी मिसाइल डेवलप्मेंट प्रोग्राम चल रहा है और अगनी मिसाइल डेवलप्मेंट प्रोग्राम के तहत भारत में अब केवल अगनी मिसाइल पर मेनली काम चलता है तो IGMDP Integrated Guided Missile Development Program convert हो गया है अगनी Missile Development Program में ये भारत के Missile Program का इतिहास है भारत की आजादी से 25 वर्ष के भीतरी भारत को तीन बड़े युद्ध जहलने पड़े जिससे भारत की रक्षा प्रनाली मजबूत करने के लिए Missile को विक्सित करना पड़ा तब 1980 में एकी कृत निर्देशित Missile विकास कारेकरम प्रारंब हुआ 78-79 में लॉंच हो गया था पाँच मिसाइलों को विक्सित करने का लक्ष था The Integrated Guided Missile Development Program पटना पृत्वी अगनी त्रिशूल नाग आकाश तो आए 2008 में इस कारेकरम को समाप्त कर दिया गया लेकिन अगनी श्रेणी की मिसाइलों को इस कारेकरम से हटा कर अगनी मिसाइल विकास कारेकरम प्रारंब किया गया आईए देखते हैं सबसे पहली मिसाइल पुत्वी मिसाइल जो भारत में हम मानके चलते हैं भारत की पहली स्वदेशी मिसाइलों में शामिल है पुत्वी मीडियम रेंज सरफेस टू सरफेस मार करती हैं सर्फेस टू सर्फेस मार करती हैं, तीन सो किलोमीटर तक की रेंज हैं, और एक हजार किलोग्राम का पेइंग लोड का मतलब होता है, विस्पोटक पदार्थ, एक हजार किलोग्राम का विस्पोटक पदार्थ लिजाने की ताकत रखता है, मीडियम रेंज सरफेस टू सरफेस 300 किलोमीटर इसके तीन वेरियन्ट आ चुके है पृत्वी 1 एक सो पचास किलोमीटर तक की रेंज रखता है पृत्वी 2 साड़े 300 किलोमीटर तक की रेंज रखता है इसे वायू सेना धनुष कहती है भई सतह से सतह मार कर रहे हो तो वायू सेना भी तो यूज कर सकती है न हवा से सतह पर टारगेट करेगी तो पृत्वी 2 को धनुष के नाम से भी जानते हैं वायू सेना में वायू सेना में से धनुष के नाम से जानते हैं और पृत्वी 3 की जो रेंज हैं वो साड़े 300 से 600 किल है यह दोनों की दोनों हम कहेंगे कि टेक्टिक मिसाइल है टेक्टिक रननितिक मिसाइल है और यह शौर्ट रेंज की बेलास्टिक मिसाइल में शामिल की जा सकती है प्रुथवी 1 1988 में बनाई गई थी 1000 किलोग्राम बारूत ले में 1500 किलोमीटर की रेंज प्रुथवी दो एयर फोर्स वर्जन जिसे धनुष कहते हैं 96 में चेक किया गया और प्रुथवी तीन नेवी वर्जन माना जाता है तो पहला थल सेना दूसरा वायू सेना और तीसरे को नव सेना वर्जन के रूप में माना जाता है फिर दूसरी है आकाश आकाश ंडिया की 1st होम मेड तूपर सोनिक अर डिफेन्स मिसाइल है आकाश इज इंडियास फर्स्ट होममेड मीडियम रेंज सर्फेस टू एयर मिसाइल देट कें इंगेज मल्टीपल टारगेट फ्रॉम मल्टीपल डायरेक्शन फ्लाइंग एट लो मीडियम एड हाई एटिट्यूड तो यह आकाश मिसाइले हैं जो भारत की घर में बनी हुई पहली सूपर सोनिक एयर डिफेंस मिसाइल मानी जाती हैं एक साथ कई लक्षों को भेदने की शमता हैं सतर से आकाश में मार कर सकती हैं जमीन से छोड़कर उपर तक 30 से 70 किलोमीटर की उचाई पर जितने भी लड़ाकू विमान होते दुश्मन के उनको खत्म कर सकती हैं और एयर पोर्स और इंडियन आर्मी दोनों के लिए बनाई हैं आकाश का भी निर्मान DRDO के द्वारा किया गया हैं तीसरी है त्रिशूल सभी मोसम में काम कर सकती हैं ये भी सतर से आकाश में मार करने की शमता रखती हैं पर इसकी रेंज केवल 9 किलोमीटर तक की रेंज होती है और वर्तमान में इसका जनरली निर्मान नहीं होता है केवल तब बनाया जाता है जब युद्ध जैसी स्तती हो तब इसका निर्मान किया जाता है नाग एंटी टेंक मिसाइल है नाग एंटी टेंक मिसाइल तीसरी पीडी की दागोर भूल जाओ पायर एंड फॉर्गेड मि जो धुरू हेलिकॉप्टर में जोडा गया है, भारत में जो सेनिकों के पास हेलिकॉप्टर हैं, उसमें एक हेलिकॉप्टर हैं, फिर अगनी 1 अगर हम पूरे अगनी की बात करें तो जरा ध्यान से देखना अगनी 1 ये मीडियम रेंज की 700 से 1200 किलोमीटर रेंज वाली मिसाइल थी अगनी 5 को एक साथ देख रहे हैं अगर अगनी 1 की हम बात करें तो यह 700 से 1200 किलोमीटर अगनी 2 की बात करें तो 200 से 2500 यह साड़े 3,000 km है अगनी चार लगबग 4,000 km तक की range मानी जाती है और अगनी 5,000 km तक की range मानी जाती है अगनी 6 जो बनेगी लाल लालियो वो लगबग 10 नहीं 11,000 km की range होगी तो अगनी 1 और 2 तो IG MDP के तहट तयार हुई है, Integrated Guided Missile Development Program के तहट और ये जो डेवलप की गई है, 3, 4, 5, 6 अगनी मिसाइल, अगनी मिसाइल डेवलपमेंट प्रोग्राम के तहट इस अगनी मिसाइल का निर्मान किया गया है, तो अगनी 1 के बारे में जानते हैं, Single Stage ठोस इधन, ये क्या लिखा होता है भई, ध्यान से सुनना, मिसाइलों का संबन रॉकेट टेकनोलोजी से हैं, और रॉकेट टेकनोलोजी हमारे देश में जो बनाई गई हैं न लाल लाली हो, वो इसरो के द्वारा डेवलप की गई हैं, इस रॉकेट टेकनोलोजी में कई त यहां पर होगा बारूद, यहां होगा बारूद, और यहां होगा इधन, यहां होगा इधन, जैसे डबल वाला दो स्टेज वाला होगा, तो यहां रहेगा बारूद, बारूद का मतलब जिसका भी विस्पोर्ट करना है, वो वहां जाएगा, और यह दो स्टेज वाला इध देन भी बनाया गया है लेकिन जहां चार श्टेज वाला लाया गया है वहां पर लिकवीड और सॉलीड लिकवीड और सॉलीड की बात चलती एंधक्र वह इद तो सॉलीड अध्न जनरली दो स्टेज तक में हैं नियुद प्रनौद बुष्टल और एक तरल प्रनोदक उपरी चरन का उप्यों करते हैं अगर नहीं भी याद रखो तो चलेगा क्योंकि जब मैं आपको इस पेस टेक्नलोजी पढ़ाऊगा तब इस पर डिटेल में चर्चा करेंगे पर अभी रेंज याद रखना 700 से 800 किलोमीटर की मारक शम्ता लगबग अ गया धाई हजार किलोमीटर साड़े 3000 किलोमीटर तक भी जा सकते हैं अगनी चार लगबग 4000 किलोमीटर तक जाती हैं जो चित्र मैंने दिखाया है उसमें जो रेंज बताईए वो याद रखना यहाँ पर अगर हम बात करें तो 2000 किलोमीटर हैं और अगनी कारेकरम के तहत वि दियोंग किया गया है अगनी एक और दो में एक चरण अगनी तीन और चार में दो चरण वाला इधन है और अगनी पांच में तीन चरण वाला इधन है मतलब पहला थोस इधन है फिर और फिर हम बात करेंगे तो एक special type का निम्न ताप्मान वाला hydrogenic इधन है जिसे cryogenic की धन भी कहते हैं भारत की पहली स्वदेशी अंतर महाद्वीप्य बेलाश्टिक मिसाइल हैं देर्टन का परमानू बं भी लेकर जा सकती हैं परमानू बं भी लेकर जा सकती हैं सोचिये 5000 किलोमीटर की रेंज मतलब दिल्ली से अगर दागेंगे तो पूरा चाइना और आगे के शहर भी कवर हो सकते हैं दिल्ली से दागेंगे तो 5000 किलोमीटर के व्यास में जितने शहर आएंगे सब इस मिसाइल की रेंज में होंगे इसे सेना में शामिल होने के बाद भारत भी अमेरिका, रूस, चीन, फ्रांस और ब्रिटेन इन पाँच देशों के जैसा इंटर कॉ रेंज में आने वाले देश बन जाएंगे अगनी पाँच और अगनी छे का अगर बन जाएगा डिवलपमेंट तो अगनी छे तो आप भारत से लाँच पूरे विश्व में कई भी कर सकते हैं 5000 किलोमीटर की रेंज हैं 17 मीटर की इसकी उचाई हैं लगबग 1360 किलोमीटर त उडिसा के विलर दूइब से टेस्टिंग किया गया था तो रेंज बताई गई थी कि भारत कितनी रेंज तक इसको कबजे में ले सकता हैं आप देख सकते हैं कि भारत के अंडर में अब कितने लोग आ चुके हैं जो ओडिसा का विलर द्वीप है उसे अब्दुल कलाम द्वीप भी नाम देते हैं अगनी वन ये वाली रेंज याद रखना मेरे लाल लालियो 700, 2,000, 3,000, 3,000 से ज्यादा ये सब ज्यादा को बता रहे हैं ये सब ज्यादा को बता रहे कि 700 किलोमीटर से ज्यादा दो हजार किलोमीटर से ज्यादा, पच्चिस सो किलोमीटर से ज्यादा, पैटी सो किलोमीटर से ज्यादा, इसमें नुकलियर इधन ले जाने की ताकत है अगनी पाँच में, तो परमानु विस्पोड भी किया जा सकता है, तीन स्टेज का इसमें सॉलिट इधन होता है, इसके पहले दो स्टेच का ही सॉलीड इधन उता था इस पूरे अगनि पाँच का वेट पत्चास हजार किलोग्राम का होता है, अगनी पाँच का वेट अगनी पाँच ये अगनी पाँच के बारे में जानकारी है तो पटना के तहट पटना के तहट पृत्वी आकाश नाग त्रिशूल और अगर हम बात करें उसके बाद फिर अगनी मिसाईल का डेवलप्मेंट प्रोग्राम शुरू किया गया अगनी मिसाईल में अगनी तीन चार पांच छे को चल रहा है छटवा डेवलप्म इसमें पहली है ब्रह्मोस्त्र लाल लालियो ब्रह्मोस्त्र रूस के मसकोनी नदी और भारत की ब्रह्मपुत्र नदी के नाम के आधार पर रखा गया है नाम आए ज़रा जानने की कोशिश करते हैं ब्रह्मोस्त रखो ये मिसाइल जब पहली बार बनाई गई थी उस समय मिसाइल की रेंज 290 किलोमीटर रखी गई सवाल ये है कि UPSC या कोई एक्जामिनर क्यों पूछता है ब्रह्मोस की रेंज क्योंकि याद रखना कोई भी एक देश दूसरे देश को मिसाइल टेकनोलोजी जब भी देगा तो वो ऐसी मिसाइल टेकनोलोजी देगा जिसकी ज्यादा से ज्यादा मारक शमता 300 किलोमीटर की ह होगी क्योंकि नहीं चाहते हैं विश्व के शांती बनाए रखने वाले देश कि किसी भी देश को ऐसी टेकनोलोजी हतियारों की मिल जाएं जिससे बाद में विश्व को नुकसान हो तब रूस ने जब इसको हमें पहले बनाने में मदद की तो इसकी रेंज 290 किलोमेटर र क्योंकि उस समय कोई और देश भी हमारी मदद नहीं कर सकता था 300 किलोमेटर से ज्यादा वाली मिसाइलों की टेकनोलोजी देने में तो हमारे देश के विज्ञानिकों ने अपने बल बूते ही उस रेंज और उस टेकनोलोजी को विक्सित किया लेकिन मैं इस कहानी को इसले बता रहा हूँ क्योंकि वर्ष 2016 में एक अदबुद घटना हुई एक्चुली ये जो सभी देशों ने मिलकर कसम खाई थी कि वह जिन देशों के पास लंबी दूरी की मारक शमता वाली मिसाइल टेकनोलोजी है वो किसी ऐसे देश को नहीं देंगे जिनके पास ऐसी टेकनोल रिजीम एक तरीके से बाध्यकारी समझोता है जो उन देशों ने किया था जिनके पास लंबी दूरी की मारक शमता वाली मिसाइले थी और उन्हें कसम खाई थी कि हम किसी भी देश को नहीं बेचेंगे क्योंकि इससे हतियारों की होड़ शुरू हो जाएगी 2016 में भारत भी इसका सदस्य बन गया क्योंकि भारत ने अगनी पांच अपने बल्बूते विक्सित करके दिखाई तो अब भारत पर भी नियम लग गया है कि भारत भी ये टेकनोलोजी किसी को नहीं देगा लेकिन रूस और भारत अब दोनों इसके सदस्य हैं तो जो लोग इसके सदस्य है वे आपस में इसकी बेचने या इसका निर्मान कर सकते हैं मिसाइल टेकनोलोजी कंट्रोरिजम तो ब्रहमोस्त्र दो का विकास किया जा रहा है जिसकी मारक शमता भी बेहतरीन होगी रूस के साथ मिलकर ब्रहमोस्त्र दो की भी बात चल रही है लेकिन अब बात दो हगी जब शुरू होगी तो वह कुछ अलग तरीके से होगी हम पहले ब्रहमोस्त्र वन के बारे में चर्चा करते हैं ब्रह्मोस्त्र भारत की सूपर सोनिक मिसाइल है लाल लाली ओ सूपर सोनिक ब्रह्मोस्त्र की अगर हम बात करेंगे तो यह सरफेस टू सरफेस सरफेस टू सी में 500 किलोमीटर या एयर प्लेटफॉर्म पर 400 किलोमीटर की रेंज तक अटेक कर सकती है और स्पा नदी नाम पर र विश्वकी सबसे तेज सूपर सोनिक क्रूज मिसाइलों में इसे शामिल किया जाता है, सबसे टॉप की नहीं लेकिन जितने टॉप है उसमें इसको भी मानते हैं, सेना में शामिल होने वाली विदेशी, विदेशी सूपर सोनिक पहली क्रूज मिसाइल हैं, फायर एंड फॉर को हाइपर सोनिक गती करेंगे और पंदरा सो किलोमेटर तक की अधिक्तम रेंज पर अब ये ब्रह्मोस्त्र दो में आएगा और क्या इसकी कहानी समझ में आई कि ब्रह्मोस्त्र दो की रेंज क्यों बढ़ाई जा सकती है क्योंकि भारत और रूस अब दोनों के दोनों MTCR के सदस्य है फिर एक और मिसाइल है निर्भय सबसोनिक मिसाइल है निर्भय सबसोनिक मिसाइल है ब्रह्मोस्त का पूरक मानी जाती है स्पीट कम जरूर है भूमी वाईू तीनों जगह से लाउंच और एक हजार किलोमीटर तक की पहुच है सब सोनिक मिसाइल मानी जाती है के सिरीज की मतलब कलाम सीरीज की मिसाइले हैं अभी भारतिय नौसेना के पास कलाम की सीरीज की पंदरा मिसाइलों का ग्रूप है जिसे सागरी का कहा जाता है जिसे सागरी का कहा जाता है और K4, K5, K6 का विकास किया जाएगा स्ताड़े 3000 किलोमेटर K4, K5, K6 अगनी 4, अगनी 5, अगनी 6 के जैसा विक्सित किया जा रहा है K4, K5, K6 बिलकुल अगनी के रूप में ही विक्सित हो रही है लेकिन वो नो सेना का वर्दन है और अगनी वायू सेना के लिए विक्सित की जा रहे वाली मिसाइलों में शामिल कहें या थल सेना के लिए किसी भी जगह से दागने के लिए तो नो सेना के लिए K4, K5 और K6 की बात चल रही है के मिसाइल समू मुख्य रूप से पंडुब्बी द्वारा लॉंच की जाती बेलास्टिक मिसाइले हैं सब्मरीन लॉंच बेलास्टिक मिसाइले हैं जिने DRDO के द्वारा स्वदेशी तरीके से विक्सित हैं इस मिसाइल समू से संबंदिद मिसाइलों का नाम डॉक्टर एबी जे अब्दुल कलाम के नाम पर रखा गया है यह मिसाइले मुख्य रुप से सब मरीन मिसाइले हैं जो पंडुब्बियों से प्रक्षेपित की जाती है नो सेनिक प्लेटफॉर्म दोरा लॉंच की जाने वाले मिसाइलों का विकास 1990 के दशक के अंत में भारत के परमानु परिक्षन कारेक्रम को पूरा करने की दिशा में शुरू हुआ इस कारेक्रम का उद्देश भूमी समुद्र वायू से परमानु हतियार लॉंच करने की शमता हासिल करना है इन मिसाइलों को पंडुब्यों से प्रक्षेपित किया जाता है और ये भूमी से प्रक्षेपित की जाने वाली मिसाइलों की तुलना में हलकी और छोटी होती है भारत ने साड़े तीन हजार किलोमीटर की रेंज वाली K4 मिसाइल का सफल परिक्षन कर लिया है और अब हम K5U को विक्सित करेंगे बिलकुल अगनी 5 के जैसे ही रहेगी तो K15 सागरिकाक का दूसरा नाम K15 है क्योंकि 15 मिसाइलों का वो ग्रूप है और इसलिए भारत के पास अभी K15 और K4 मिसाइले कम्प्लीटली अवेलेबल है सबमरीन के पास श्रेनी 5 की मिसाइल को अगनी 5 के समान विक्सित किया जा रहा है और अगनी 6 के जैसे K6 का भी डेवलप्मेंट होगा इसके अलावा शोर्य मिसाइल भी है जो भारत के हाइपरसोनिक मिसाइल होगी भारत की पहली हाइपरसोनिक मिसाइल बनेगी लाल लालियो शोर्य मिसाइल को भारत की पहली हाइपरसोनिक मिसाइल के रूप में जाना जाएगा हाइपर सोनिक मिसाइल के रूप में 7.5 मैक सोचिए 9261 किलो मीटर प्रती घंटा मतलब एक घंटे में ही 9261 किलो मीटर की रेंज तै कर सकती है इतनी दूरी तो अभी तै करनी नहीं है लेकिन सोचों की 500-600 किलो मीटर की रेंज अगर कवर करनी है तो 4-5 मिनिट में वह लक्ष को भेद देगी शोर्य मिसाइल भारत की पहली हाइपर सोनिक मिसाइल है जो शोर्य है वो के 15 मिसाइलों का ही भूमी संस्करन है मतलब यह जो शोर्य है वो के 15 सागरी का जैसी है उसका ही भूमी संस्करन है दो हजार, दो सो किलोग्राम से एक हजार किलोग्राम भार ले जाने में सक्षम हैं, सर्फेस टू सर्फेस टेक्टाइल मिसाइल हैं, साथ सो किलोमेटर से हजार किलोमेटर तक की रेंज हैं, शोर्य मिसाइल को ऐसे स्थान पर रखा जा सकता है, जहां इस पर दुश्मन की से हवा में मार करती हैं 100 किलोमीटर तक की रेंज हैं इकलोती अस्त्र है जो हवा से हवा में मार करती हैं प्रहार हैं कम दूरी की सामरिक mside m REDO के दौर्णविकषी थे 200 kg तक हतियार ले जाने में सक्षम है और 2 Mekalie हैं सुपर सोई हैं, राफेल में भी कुछ मिसाइलों को लिया गया है मिका, जिसे में अस्त्र के जैसी सखलप क्रूज मीसाइल है जो 300 कि लोमेटर तक मार सकती हैं हैमर मिसाइल हैं और मिटरर एयर टू एयर मिसाइल हैं तो मीका भी हैं मिटरर भी हैं अस्त्र भारत के पास पहले सी थी राफेल में हमने कुछ और मिसाइलों को भी लिया हैं तो भारत के मिसाइल प्रोग्राम की अगर हम बात करें तो भारत के पास प्रुथवी, अगनी, त्रिशूल, नाग, आकाश, शोर्य, निर्भय, के सीरीज, के सीरीज, अगनी की 3, 4, 5, 6 इस प्रकार की मिसाइलों का एक पूरा का पूरा जाल है अभी राफेल के साथ कई सारी मिसाइले भी हमने फ्रांस से खरीदी है अब सवाल ये है कि ये तो हमला करेंगे पर हम पर हमला हुआ जैसे अभी इसराइल पर हमला हुआ तो इसराइल के पास एक डोम सिस्टम है इरान की मदद से बनाया गया तो वो जो dome system है वैसा हमारे पास भी तो defense system होना चाहिए न भई हमले के लिए तो ठीक हो पर सुरक्षा का भी तो देखना पड़ेगा कि सामने वाले ने मिसाइल दागे तो हम भी बच सके हैं उसे कहते हैं air defense system या advance air defense system का मतलब समझ में आ गया लाल लालियो हम दागेंगे यह तो सीखा पर कोई हम पर दागेगा तो हम अपनी रक्षा कैसे करेंगे तो हम भी क्या करते राडार system इसमें होता है इसमें खवाई जहाज होता है जो हमेशा तैनात रहता है कि कभी भी पता चले तो डाइरेकली हमला करने के लिए मिसाइल भेज देगा इसे वर्तमान में advance air defense system कहते हैं यह एक ऐसी तकनीक या प्रनाली है जो भूमी की सतह पर या वायूयान पर लगाई जाती हैं जो दुश्मन शेत्र से आने वाली बेलास्टिक मिसाइल को रादार तकनीक की साहिता से पहचानती है और उसे वायू में ही ध्वस्त कर देती हैं तो आप इसे किसी परवतिय शेत्र में उचाई पर लगा दीजे सिस्टम को जो हमेशा ही रेडियो डिटेक्शन एन रेंजिंग की साहिता से बताएगा कि हमारे शेत्र में कोई मिसाइल तो नहीं आ रही है पर कुछ जगह पर इने वायूयान पर भी लगाया जाता है ताकि वायूयान जितनी उचाई पर रहता है बहुत जल्दी वो डिटेक्श कर सकता है यह जनरली वायूयान तब उड़ाए जाएंगे जब हमें लगता है कि भारत पर हमला हुआ है तब ऐसी सिचुएशन में वायूयान हवा में लगातार निग्रानी रखता है कि कोई भी अगर करेगा तो उसका राडार उसे डिटेक्श कर देगा हमला करता है तो हाली में DRDO ने सोदेशी तकनीक से निर्मित नेत्र नामक तकनीक को समाप्त करने के लिए पृत्वियो राकाश नेत्र नामक तकनीक को विकसित किया है जिसमें पृत्वियो राकाश मिसाईल का उप्योग किया जाएगा तो जो पूरा सिस्टम है Advanced Air Defense System उसका नाम क्या है लाल लालियो भारत में? नेत्र यदि नेत्र सिस्टम को पता चला कि किसी दुश्मन ने हम पर मिसाइल भेजी तो उसकी मिसाइल को हवा में खतम करने के लिए हम क्या भेजेंगे? प्रुत्वी और आकाश मिसाइल को नेत्र प्रनाली को ब्राजील से खरीदे गए ERJ-145 नामक विमान पर भी लगाया गया है इसके उपयोग में जो राडार प्रनाली उपयोग की जाती है उस राडार प्रनाली को अवाक्स नाम दिया गया है तो जो राडार सिस्टम पूरा सिस्टम नेत्र है नेत्र की में एक राडार है अवाक्स राडार इसके लिए जो रक्षा में हमारे मिसाइले मदद करेगी वो त्रिशूल और आकाश है और जिस प्लेन पर उसे लगाया गया है वह ब्राजील से खरीदे गए ERJ-145 विमान है हमारे देश का स्वतर का राडार भी है जिसे कहते स्वाथी राडार यह होता है राडार सिस्टम लाल लालियो यह डिटेक्शन करता है हमेशा अंतरिक से आने वाले रेडियो सिगनलों के बारे में बताते रहता है तो यह होता है स्वाथी राडार राडार सिस्टम आप लोगों ने कई लोगों ने सोचा नहीं होगा कि ऐसा दिखता होगा DR डियो दौरा विक्सित राडार का निर्मान भारत इलेक्टोनिक्स लिमिटेट करता है पचास किलोमीटर की दूरी तक मौजूद दुश्मन के हतियार मोर्टार शेल रॉकेट आदी को लोकेट कराता है तो सीमा के पास लेकर जाईए इसको और सीमा के पास पचास किलोमीटर तक में जो भी हतियार है उनके वो हमें पता चल जाएंगे एक साथ कई दिशाओ से हो रहे फायर की लोकेशन और उनके हतियारों की जानकारी देने में सक्षम है इसके अलावा भारतिय थलसेना के बाद पास टेंक है भिश्म टेंक है भारत का प्रमुक युद्धक टेंक है जैविक रासाइनिक हतियारों से निपट सकता है शुरुवाती टेंक रूस में बनकर आये थे छे किलोमेटर दूर मिसाइल को लॉंच कर सकता है 48 टन वजन का दुनिया के हलके टेंक में शामिल है दिन और रात दुश्मन से लड़ने की शमता मिसाइल हमले को रोकने का कवच है इसके पास और एक बार में 550 किलोमिटर की दूरी तै कर सकता है तो ये भिश्म टेंक है जो रूस से बनकर आये थे इसका नाम भिश्म टेंक पड़ सकता है और जयवी खतियार से भी दूसरा है अरजुन टैंक हमारे पास दूसरा टैंक है अरजुन टैंक ये स्वदेशी रूप से विक्सित है भिश्मम ने रूस से लिया है तो अरजुन स्वदेशी विक्सित है अपने लक्ष को ढून लेता है DRDO के दोरा विक्सित युद्ध के दौरान दुश्मन टेंक की पहचान करके उसे नश्ट करता है बिचाई गई माइन्स हटा कर आसानी से आगे बढ़ता है मतलब अगर युद्ध के मैदान में कही माइन्स भी है तो उसे भी रिमू कर देता है और chemical attack से बचने के लिए special sensor लगे हुए है यह अरजुन टैंक है तो यह भिश्म टैंक यह अरजुन टैंक और एक पिना का rocket प्रनाली है एक साथ 12 rocket launch किये जा सकते है मतलब एक launching system है यह जहाँ युद्ध का मैदान होता है वहाँ कोई launcher थोड़ी बना कर रख देते है कि युद्ध के मैदान के पास launcher हमें पता यही से launch करेंगे वो तो दुश्मन निप्टा देगा उसे तो launcher system है यह launcher system जो rocket launching करने में मदद करेगा पिना का launching system है यह एक साथ 12 rocket को launch कर सकता है multi barrel rocket system है डियार डियो दोरा विक्सित है अत्या दुनिक दिशा सुचक प्रनाली से लेस है पिना का mark 1 मारक शमता 40 km तक की पिना का mark 2 65 km तक की मारक शमता क्योंकि जहाँ पर भी लंबी दूरी की बेलास्टिक मिसाइले तो पर्टिकुलर केंद्र से भीजी जाती है मैदानी जगह पर जहां पर युद्ध हो रहा होगा वहाँ पिना का जिल जाएगा पिना का वन में गाइड करने की तक्नीक नहीं थी और अब उसे अपग्रेट करके गाइडिंग प्रनाली से लेस कर दिया है इसका मतलब वह सेल्फ गाइडेड रहेगी वह अपने आप तय करेगी कि उसे कहा पर मिसाइले दागनी है तो ये थी लाल लालियो थल सेना की बात्चेत जरा एक बार मैं रिविजन लेना चाहूगा रिविजन लेना चाहूगा आगे बढ़ने से पहले तेजी से बताते चलिएगा अभी हाल फिलाल में सेना का जो सर्वोचपद बनाया गया जो तीनो सेनाओं में कॉडिनेशन करता है वो पद का नाम क्या है, तेजी से कमेंट्स करना, तेजी से कमेंट्स करिएगा, सीडियस, सीडियस का पद, ठीक है, दूसरा, बताईएगा लाल लालियो, भारत में थल सेना का सबसे प्रमुक पद कोन सा है और पहले कोन सा था, वर्तमान में थल सेना का सबसे प्रमुक या सर्वोच्च पद कोन सा है और पहले कोन सा था, तो जन्रल और फिल्ड मार्शल पहला था, इसके पहले फिल्ड मार्शल था, हमारे देश में IGMDP प्रोग्राम के तहत कितनी मिसाइलों को विक्सित करने का लक्ष था, इंटीग्रेटेड गाइडेड मिसाइल डेवलप्मेंट प्रोग्राम 1978-79 में शुरू हुआ, इंद्रा गांदी के अंतरगत हम कह सकते हैं, और आपको बताना है कि इसमें कितनी मिसाइलों को विक्सित करने का लक्ष था, पाच मिसाइलों को, पाचों की ट्रिक्स हैं, पाचो कोन सी मिसाइल सतह से सतह मार कर सकती है, कोन सी मिसाइल सतह से सतह, पृत्वी और अगनी, पृत्वी अगनी, कौन सी मिसाइल हवा से हवा में मार कर सकते हवा से हवा में हवा से हवा में मार कर सकने वाली कौन सी मिसाइल हवा से हवा में अस्त्र कौन सी मिसाइल सतर से हवा में मार कर सकते हैं सतर से हवा में सतर से हवा में मार करने वाली त्रिशूल और आकाश कौन सी मिसाइलों को दागो और भूलो मिसाइल कहते हैं क्रूज मिसाइलों को क्रूज मिसाइलों को ऐसी मिसाइल जिसकी स्पीड पांच मेक से ज्यादा हो उस मिसाइल को क्या कहते हैं पांच मेक से ज्यादा वाली स्पीड वाली मिसाइले पांच मेक से ज्यादा की स्पीड वाली मिसाइले हाइपरसोनिक ऐसी कौन सी मिसाइल हैं जिसकी रेंज 5500 किलोमीटर से अधिक होती है 5500 किलोमीटर से अधिक रेंज वाली मिसाइलों को क्या कहते हैं 5500 किलोमीटर से अधिक रेंज वाली मिसाइलों को क्या कहते हैं इंटर कॉंटिनेंटल बेलास्टिक मिसाइल कहते हैं ICBM जो भारत की अगनी 5 है भारत में जो हेलीना है वो कैसी मिसाइल है हेलीना हेलीना कैसी मिसाइल है भारत की हेलीना हवा से anti-tank missile है anti-tank हवा से launch करने वाली anti-tank missile है फिर भारत में submarine missile की कोन सी series है submarine missile की series भारत में submarine missile की series बढ़िया कलाम सीरीज या के सीरीज कलाम या के सीरीज भारत की पहली hypersonic missile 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 शोरेद भारत की पहली हाईपरसोनिक मिसाइल शोरेद कों सी मिसाइल हमने रूस की मदद से बनाई है कौन सी मिसाइल हमने रूस की मदद से बनाई है ब्रह्मोस्त्र कौन सा टैंक हम रूस से लेकर आये हैं कौन सा टैंक भिश्म टैंक, अर्जून टैंक हमारा स्वदेशी है, हमारे देश का राडार सिस्टम का नाम क्या है, जो राडार सिस्टम है, तो राडार स्वाथी है, स्वाथी पिनाका क्या है, पिनाका मल्टी रॉकेट लॉंचिंग सिस्टम है, और हमारे देश का जो एडवांस एर डिफेंस सिस्टम है, वो नेत्र हैं, जिसमें मिसाइले पृत्वी और आकाश का उपियो किया गया है, वह ERG-145 ब्राजील के हवाई विमान खरीदों में लगाया हुआ है, और अवाक्स नामक पहला सिस्टम इसराइल का था, हमारे पास वर्तमान में नित्रवाला है, अब आते वायू सेना, लाल लालियो वायू सेना में हमें तीन चीज़े पढ़नी हैं, एक पढ़ना है लड लिकॉप्टर और एक पढ़ना है UAV, अनमेन एर वेहिकल जिसे ड्रोन भी कहा जाता है, तो सबसे पहले हम आते हैं लडाको विमान जैसे चित्र में आप देख रहे हैं, ये लडाको विमान है, लडाको विमान यान की गती और उसमें मिलने वाले युद्धास्त्र कीव शम लडाको विमान होते हैं, इनकी गती कैसी हैं, उनकी तकनीक कैसी हैं, वह कितने सुरक्षित हैं, उन पर कितनी हमले होने पर भी वो बच जाएंगे, उसके आधार पर इनकी पीढियात तय होती है, जो बॉर्डर मुवी देखी होगी, तो बॉर्डर मुवी में आपने देख सकती थी क्योंकि वो सेकंड जनरेशन के लड़ाको विमान मूवी में दिखाए थे वो मिग 21 थे लाल लालियो मिग 21 इस समय थर्ड जनरेशन और फोर्थ जनरेशन के लड़ाको विमान नॉर्मली मिलते हैं जो रात में भी हमला कर सकते हैं एर स्ट्राइक कर सकते हैं रात में वर्तमान में भारत में मुख्य रुप से 3G और 4G वाले लड़ाको विमान मिलते हैं मतलब 3G जनरेशन और 4 जनरेशन ये मोबाइल जैसा 3G 4G नहीं मेरे लाल लालियो 3G 4G का मतलब ये लड़ाको विमान रात में भी काम कर सकते हैं ज्यादा स्पीड होती है इनकी शम्ता ज्यादा होती है इनकी मजबूती ज्यादा होती है मारक शम्ता ज्यादा होती है लंबे समय तक हवा में रह सकते हैं 2017 में भारतिय वयु सेना ने 2GPD के लड़ाकु विमान MIG-21 को अभटा दिया हैं, ये रिटायर कर दिये गए हैं, वर्तमान में भारतिय सेना के पास फ्रांस से खरीदे गए मिरास 2000, रूस से खरीदे गए MIG-29, MIG-29 वो 21 था, सुखोई MKI लड़ाकु विमानों के अलावा अभी फ्रांस से खरीदा गया राफेल 4.5UG लड़ाकु विमान भी हैं, जिसकी खेब भारत आना प्रारब हो चुकी हैं, तो भारत के पास मिक्सिमम साड़े चार जनरेशन वाले लड़ाकु विमान हैं, अमेरिका, रूस और ची पिड़ी के लड़ाकु विमानों का निर्मान करने पर सहमत हुए हैं, भारत और रूस मिलकर पाँचवी पिड़ी का लड़ाकु विमान बनाएंगे, जिसमें होगी स्टिल्ट टेकनोलोजी, क्या होती है सरिस्टिल्ट टेकनोलोजी, तो इस लड़ाकु विमान में लोहे क की गेंदे इस दरीके से लगाई जाती हैं कि जो भी दुश्मन का राडार है उस राडार का जो रेडियो डिटेक्शन है उसकी डाइरेक्शन बदल जाए और उसे राडार डिटेक्ट नहीं कर सकता है ऐसी टेक्नोलोजी को स्टील्ट टेक्नोलोजी कहते हैं इस टील्ट अक्निक होती है जिसमें लडाकु विमान पर लोहे की गेन जैसी आकृतिया लगाई जाती हैं जो रेडियो तरंगों को परावर्तित न कर उसकी दिशा को बदल देती हैं इसके कारण दुश्मन इन लडाकु विमानों को विक्सित करने में आते हैं एक एक लडाकु विमान सबसे पहला लडाकु विमान है भारत का इस समय मिग 29 जिसे आप चित्र में देख सकते हैं रूसी लडाकु विमान है रूस से लिया गया है आसमान में ही रीफिलिंग मतलब आसमान में ही वह इधन बढ़ सकता है विमान में अलग से एक फ्यूल टेंक होता है 2000 किलो मेटर प्रतिघंटे की रप्तार और 1400 किलो मेटर तक एक बार में जाकर वापिस आ सकता है 1400 किलो मेटर जाकर वापिस का मतलब हुआ 700 किलो मेटर जाना और आना फिर है सुखोई 30 MKI सुखोई 30 MKI रूष के सयोग से भी रूष से ही मिला है मिग और सुखोई उडान के दोरानी फ्यूल भड सकता है विमान में डबल इंजन है 3000 km तक की उड़ान भड़ सकता है 3000 km फिर है मिराज मिराज हमने लिए है फ्रांस से अधिक्तम 2000 km प्रती घंटे की रफ्तार से उड़ सकता है चौथी पीड़ी के मल्टी रोल लड़ा को विमान है मिराज 2000 एर टु एर मार करने वाली और air to land पर मार करने वाली मिसाइल लेजर गाइडेड मिसाइले परमानु शक्ती से यह भारत का तेजस है लाल लाली ओ भारत का भारत ने भी स्वदेशी तकनीक से एक लडाकू विमान बनाया है जिसका नाम है तेजस हलका लडाकू विमान है यह हलका जैसे दुनिया के बहुत भारी भारी लडाकू विमान होते हैं हलका लडाकू विमान है तेजस यह पुरान अपने MIG-21 लडाक विमानों का स्थान लेगा भारत की हिंदुस्तान Eronautics Limited के द्वारा बनाए गए हैं अपने वर्ग में सबसे हलका सबसे छोटा टेलेस मल्टी रोल सुपर सोनिक लडाक विमान है हलका लडाक विमान है हवा से हवा हवा से सतष तटिक निर्देशित हत्यार कि एक रेंज को ले जाने के लिए डिजाइन है आकाश में इधन बढ़ने के लिए शक्षम माना जाता हैं फिर है राफेल जिसके बारे में भारतिय मीडिया ने आप लोगों को इतना अउगत कराया है कि मुझे नहीं लगता है कि मुझे आपको अउगत कराने की जरुवत हमारे देश के महान मीडिया कर्मियों ने अपने स्टूडियों में बैठ कर बकाइदा अलग-अलग ड्रेस के माध्यम से इसे दिखाने की कोशिश की हैं। साड़े चार जनरेशन का मल्टी रोल कॉमबेक्ट एरक्राप्ट हैं, आकाश से जमीन, आकाश से आकाश में हमला कर सकता हैं, साथ हजार फिट की उचाई पर लए जाने में सक्षम हैं, 2130 किलोमेटर प्रती घंटे के रफ्तार से उड़ सकता हैं, 3700 किलोमेटर की मारक शम्ता और स्टिल टेक्नोलोजी है इसमें, पर उतनी नहीं जितनी कि हम मानते हैं होनी चाहिए, तो इसमें कई प्रकार की मिसाईलों का भी बातचित की गई हैं, बाकी तो आप भारतीय मेडिया के एक बार कारेक्रम को देख लेना, भारत में मिलने वाले उप्योगी भी हैं, जो इसमें मदद करते हैं, भारत में स्वदेशी स्तर पर विक्सित किये जा रहे हेलिकॉप्टर है, चीता, चेतक, ध्रूव और रुद्र, ये भारत के स्वदेशी हेलिकॉप्टर है, आप कहेंगे सरी हेलिकॉप्टर क्या होता है, चित्र दिखा रहों में, भारत का सबसे पुराना हेलिकॉप्टर ध्रूव हैं जो भारतिय सेना में अपनी सेवा देता हैं भारत में कई विदेशी हेलिकॉप्टर भी हैं ये हेलिकॉप्टर कुछ ऐसे होते हैं जिन से हतियार भी दागे जा सकते हैं मिसाइले भी दागी जा सकती हैं चीता हेलिकॉप्टर ह सिंगल इंजन वाला हेलिकॉप्टर गर्म वातावरन में भी काम कर सकता हैं यह चेतक हेलिकॉप्टर हैं नेवी के पास मौझूद सबसे पुराना हेलिकॉप्टर चेतक हैं धुरूव हेलिकॉप्टर हिंदूस्तान एरोनौटिक्स लिमिटेट के द्वारा हलका लडाक विमा मिसाइल और हवा से हवा मार करने वाला इसमें हेलीना इसमें भी हैं और ध्रुव में भी रखी गई हैं तो यह हेलिकॉप्टर है और शिनुक और अपाचे जैसे हेलिकॉप्टर हमने अमेरिका से खरीदे हैं शिनुक और अपाचे जैसे हेलिकॉप्टर जो हैं वह हमने चिनुक और अपाचे अमेरिका की बॉइंग कंपनी से खरीदे गए है इसके निर्मान की तक्नीक भी भारत ने करीद लिये मतलब भुष्यमें या भारत में बनेंगे इसके अलावा भारत के पास MI-25 है जो रूस से लिया गया है एक बड़ा हेलिकॉप्टर माना जाता है लगबग इस टाइप का हेलिकॉप्टर है इस टाइप का हेलिकॉप्टर है फिर आते हैं UAV ड्रोन वायू सेना की तीसरी ताकत है ड्रोन जिसमें कोई मनुष्य नहीं होता है यह निग्रानी के लिए और हमले के लिए भी उपयोग किये जाने लगे हैं ड्रोन यू एवी अनमेन एयर वेहीकल इसमें भारत के पास है रुस्तम मध्यमुचाई पर लगबग 27,000 फिट भारत की तीनों सेनाओं के दोरा इसका उपयोग होता है चोबिस घंटे तक उड 22,000 फिट की उचाई तक 1.8 टन का है 280 किलोमीटर पर अवर रिमोट से कंट्रोल करेंगे हमें से बिना किसी मनुष्य के तो अगर इसको कोई गिरा भी देता है तो मानव की हानी नहीं होती है मेडियम लॉंग रेंज इलेक्ट्रो अप्टिक का उपयोग है सिंथेटिक अपर आफंष्यत का जो हतियारों से भाविश्य में लेस किया जाएगा अबिकेवल निगरानी के लिए तीसरा नेत्र है तो ही अभियानों के लिए यूद्किया जाने वाला नेत्र है यो के द्वारा एक अभ्यास ऑख्यों भी हैं जो एक पक्षी के आकार का माना जाता है जनरली आटो पाइलेट सभी में हैं फिर हेरान ड्रोन हैं जो हमने इसराइल से खरीदे हैं तो रुस्तम वन रुस्तम टू नेत्र यह सब हमारे देश के हैं पर हमने हेरान ड्रोन इसराइल से खरीदे हैं इसराइल से खरीदे ह आये थे वर्ष 2019 में केंद्र सरकार ने ड्रोन अन्मेन एयर वहीकल के संबन में दिशान निर्देश जारी किये हैं डीजी सीय ने ड्रोन के मुख्यता पांच प्रकार निरधारित किये हैं डीजी सीय मतलब हमारे देश में जो एयर ट्राफिक को कंट्रोल करने वाला सेंटर है इधर ध्यान से सुनना लाल लाली हो एक्चुली अब अमेजोन और कई e-commerce कंपनिया ड्रोन के माध्यम से भी डिलिवरी करने की बात कर रही है तो कुछ रेगुलेशन जरूरी है इसमें पांच तरीके के ड्रोन आएंगे नैनो, माइक्रो, स्मॉल, मीडियम और लार्ज नै जिनका 200 ग्राम से अधिक लेकिन 2 किलोग्राम से कम, स्मॉल ड्रोन 2 किलोग्राम से 25 किलोग्राम के, मीडियम ड्रोन 25 किलोग्राम से 1.500 किलोग्राम तक के और लार्ज ड्रोन 1.500 किलोग्राम से ज्यादा, नैनो ड्रोन के अतरीक तन्य सभी ड्रोन को विमानन नियामक, एव प्योग करेगी तो जो जैसे हमारे गाड़ी का एक नमबर प्लेट होता है वैसे हर एक का नमबर प्लेट रहेगा और ये नमबर प्लेट कोन देगा विमानन नियामक एविशन रेगुलेटरी बॉडी सभी ड्रोन के लिए आवश्चक उपकरन जैसे जीपियस आईडी प्लेट आदी अनिवार हैं ड्रोन के लिए आवश्चक एक उसका प्रयोग केवल दिन के समय किया जाएं परंतु रात के समय होने वाले सामाजिक समारो विभा समारो आदी में फोटोग्राफी के लि दिन रहेगी जैसे की जनपद हो गया हमारे जो वहां पर ड्रोन दिन और रात में नहीं उड़ाए जा सकते कभी वहां पर कंट्रोल रखने की बात कहीं गई हैं अब आते हैं लालालियो नव सेना पर नव सेना में हमें दो चीज़े पढ़नी हैं और नौ से ना में दो चीजे क्या पढ़नी हैं, एक तो पढ़नी है विमान वाहक पोत, और दूसरा पढ़ना है हमें पंडुब्भी, पहले विमान वाहक पोत, क्या चीज होती है ये, अभी कुछ समय में दिखाते हैं, भारत के पास पहला विमान वाहक पोत था विक्रान, ब लोहे को पिगला कर बाईक बनी है बाईक तो बाईक बनाने वाली कमपनी ने मार्केटिंग की है विक्रान का लोहा पिगला कर क्योंकि विक्रान जब यह रिटायर होते हैं तो फिर लोहा और भंगार में बेचे जाते हैं तो यह 96-97 में रिटायर हुआ ब्रिटेन से खरीदा था दूसरा था विराट विराट 2016 17 में रिटायर हुआ ब्रिटेन से खरिदा था अब तीसरा है जो वर्तमान में है विक्रमा दित्य 2014 में भारतिय नौसेना में शामिल हुआ और रूस में इसे एड्मिरल गोर्ष को के नाम से जानते हैं ये रूस ने हमें उपहार में दिया है रूस में एड्मिरल गोर्ष को के नाम से इसे जाना जाता था ये रिटायर हुआ रूस में तो रूस ने इसे गिप्ट किया लेकिन रूस ने बदमाशी की उसने गिप्ट देने के साथ एक शर्त रखी किसकी मरमत का काम आप रूसी कमपनी को देंगे उस बदमाश रूसी कमपनी ने 2.4 बिलियन डॉलर अमाउंट लिया हमसे उसकी मरमत का तो 2014 में भली ये उपहार है लेकिन खरीदा गया उपहार है ये हैं विमान वाहक पोत आप जरा चित्र पर गोर्दे कोर से देखिएगा बहुत बड़ा जहाज होता ही है आपको मैं बत प्रेन, फ्रांस, चीन, रूस के पास ऐसे दो, दो, तीन, तीन, चार, चार हैं अभी भारत के पास केवल एक है विक्रमा दित्य एड्मिरर गोर्च को को भारत में जब शामिल किया गया तो विक्रमा दित्य के नाम से इस पर MiG-29 लड़ाकु विमान यहां खड़े होते हैं यहां MiG-29 हेलिकॉप्टर जो होते हैं वो भी यहां पर खड़े होते हैं और इसकी स्पीड ज्यादा से ज्यादा 30 knots तक होती हैं 30 knots और यह 7000 nautical mile तक जा सकता हैं 18 knots की नॉर्मल स्पीड होती हैं तो आप सोचें कि इसको चलाने के लिए कितनी बड़ी उर्जा की जुरत परती होगी जनरली यह परमानू उर्जा से चलते हैं atomic energy से चलते हैं बहुत बड़े energy की जुरत परती आब आप चित्र में देख सकते हैं कि यह हैं वीमान वाहक पोथ यहांसे लड़ा को विमान मतलब फ्लाइट मतलब उडान भड़ते हैं और यहां पर उतरते भी हैं लेंडिंग भी करते हैं लगबक 1600 से 1800 जवान नौ से ना के 1600 से 1800 जवान यहां पर रह सकते हैं इनकी पूरी सुईधा होती है 1600-1800 जवानों को रोकने की पूरी सुईदा होती है सोचिए कि लड़ाकू विमान जैसा हेवी वेहिकल जब इस पर आता होगा तो ये हिलता भी नहीं है कितनी भयानक ताकत इसको चलाने में लगती होगी आप इससे अंदाजा लगा सकते हैं तो आयनेस विक्रांत ये भारत का स्वदेश में निर्मिता भारत ने भी स्वदेशी निर्मित शुरू कर दिया है 2014 में तकलिफ ही तो और कोन मदद कर रहा है हमारी अमेरिका अमेरिका कह रहा है कि क्यों रूस के फेरे में रहते हो मैं मदद कर रहा हूँ ये दोनों ही देश हमें एक दूसरे के खिलाब भढ़काने में मदद करते रहते हैं तो जहां लड़ाकों विमानों में हैं रूस हमारी मदद कर रहा है पाँच फायूजी टेक्नोलोजी के लिए यहां आयनेस विक्रांत नामक हम भारतिये विक्सित कर रहे हैं जो विक्रांत पहला रिटायर हुआ न उसी के नाम पर हमने आयनेस विक्रांत रखाए आयनेस का मतलब होता है इंडियन नेवल शिप यह भारत का पहला स्वदेशी निर्मीत विमान वहक पोथ है अमेरिका की सायता से इस्टो बार तकनीक छोटे रन्वे पर भी रोका जा सकेगा इसमें क इस्टो बार टेकनलोजी जो अभी किसी के पास नहीं सिवा अमेरिका के अलावा छोटे रन्वे पर भी हम विमान को रोक सकते हैं क्योंकि लंबा रन्वे लगता है तो छोटे रन्वे में क्या होता इसमें तार होते तार तो जैसे ही लड़ा को विमान आता है तो तार में गुथ जाता है और रूख जाता है फिर तार अपने आप खुल जाते हैं तो छोटे रनवे में ही विमान रूख सकता है अब छोटा रनवे रूखने के लिए तो लॉंचिंग के लिए भी तो कोई सिस्टम होगा तो इलेक्ट्रो मेगनेटिक एयर लॉंचिंग सिस्टम है जै एक ऐसी टेक्नोलोजी हैं जिसमें ज्यादा से ज्यादा उपयोग उस विमान वहक पोत का विमानों के लिए और सेना के द्वारा किया जाएगा न की रनवे के रूप में छोटे रनवे में भी काम हो जाएगा तो इस्टो बार टेक्नोलोजी और इमाल्स टेक्नोलोजी आइन पंडुबी और एक होती है परमानू इधन पर चलने वाली पंडुबी पंडुबी मतलब पूरी तरह से पानी में डूबी रहती है ये पानी में डूबी गाजी अटेक आपने अगर मुवी देखे तो आपको पंडुबी जल्दी समझ में आ जाएगी ये जो डीजल समय के अभियानों में अच्छी नहीं होती है पर परमानू इधन से चलने वाली जो पंडुब्या होती है वो कई महिनों तक पानी के अंदर रह सकती है इसलिए उसको कोई डर नहीं होता है वह दुष्मन के द्वारा detekt भी नहीं की जा सकती है पंडुब्वियों को डिटेक करने के लिए सोनार सिस्टम का उपयोग करते हैं साउंड और नेविगेशन रेंजिंग आपने अगर देखा होगा तो गाजी में बहुत बार सोनार का उपयोग दिखाया गया है जिसमें उपने रेंज में दिखाता है डीजल पंडुब्वी डीजल पंडुब्वी में भारत के पास है आयने सिंदु घोष इसे सिंदु प्लांस भी लिखा गया है कई किताबों में सिंदु प्लांस भी लिखा गया है सिंदु घोष सिंदु प्लांस इंडियन नेवल शिप सिंदू गोस्ट इंदू प्लांस क्या है पंडुब्बी है कोन सी पंडुब्बी है डीजल वाली रूस से ली गई है 17 नौट टक की गती होती है टॉर्पीडो मिसाइल इंटीट सिप मिसाइल सब कुछ है इसके पाथ सुरक्षा के लिए टॉर्पीडो शिशुमार जर्मन से ली गई है भारतीय नौसेना कि सबसे पुरानी और घात क पंडुब्बियों में से एक है आये शिशुमार आये सिंदू गोश्ि की तुल्ना में छोटी पंडुब्वी हैं सिर्फ शिशुमार पंडुब्वी में इमर्जंसी एक्जिट किट जिसकी मदद से एक साथ सभी लोग बाहर निकल सकते हैं फिर आयनेस कलवरी हैं इस कॉर्पिन श्रेनी की पहली पंडुब्वी है जो फ्रांस से खरीदी गई है तो रूस से सिंद रक्षा के उपकरण लगाये हुए है नाभी की फंडुब्वी भारत द्वारा रूस से खरीदी गई ईनिस चक्र अनेस चक्र भारत की नाभी के पंडुब्वी खरीदी नहीं गई है लीस पर ली गई है दस वर्शों के लिए लीस पर लिए वापिस लोटानी पड़ेगे भारत के द्वारा आप स्वदेशी स्तर पर विक्सित की जा रही है परमानू पंडुब्बी भारत स्वदेशी विक्सित कर रहा है आयनेस अरिहंट और आयनेस अरि घाट अरिहंट का मतलब दुश्मन को नस्ट करने वाली तो आयनेस अरिहंट जल थल और नब में मार कर सकती है पानी से ही नुकलियर ट्रायड भी कहा जाता है नुकलियर हत्यारों को भी ले कर जा सकती है ये भारत की पहली नुकलियर नाभी की इधन पर चलने वाली 15 मिसाइले इसमें 7500 किलोमेटर तक की रेंजवाली के 15 मिसाइले जिने सागरिका भी कहते हैं इनको बनाने के बाद भारत छटा देश बन गया जिनके पास इस तरीके की पंडुब्बिया हैं अमेरिका, रूस, चीन, ब्रिटेन और फ्रांस के अलावा फिर आयनेस अरीघाट भी विक्सित की जारी हैं अरियंत की दूसरी श्रेणी की पंडुब्बी हैं और यह भारत की आयनेस अरीधमन भी इसको कहते हैं आयनेस अरीधमन भी कहते हैं तो आयनेस चक्र परमानू पंडुब्बी है लेकिन रूस से लीज़ पर ली है आयनेस अरियंत और आयनेस अरीघाट भारत खुद विक्सित कर रहा है तो याद रखेगा इसे याद रखेगा सभी लाल लाली अरीघाट है सेकंड नुकलियर अरीघाट अरीघाट को भी भारत बना रहा है टारपीडो क्या हैं टारपीडो भारत के पास है वरुनास्त्र यद पंडुब्बी रोधी टारपीडो GPS की मदद से अपने लक्ष को भेच सकता हैं अभी तक भारतिय नौसेना विदेश से खरी दे गए टारपीडो का इस्तमाल कर रही थी लेकिन अब वरुनास्तर के वरुन कर देते हैं दुश्मन के पंडुब्यों को तो ये है भारत की थल सेना वायू सेना और नव सेना तो लाल लालियों परमानुशस्त्र कारेक्रम भारत का परमानुशस्त्र और कारेक्रम भी रक्षा का एक महतुपुर्ण कारेक्रम है क्योंकि भारत ने परमानुशस्त्र बनाया उसके बाद ही तो भारत के बारे में दुनिया वालों को पता चला कि ये भी एक शक्तिशाली राष्ट है 18 मई 1904 आज से चार दिन के बाद 18 मई 1904 में पहली बार परिक्षन किया था परमानुशस्त्र का भारत ने राजस्तान के पोखरन में उस परिक्षन का नाम रखा था इसमाइलिंग बुद्धा इसके बाद विश्व के कई शक्तिशाली देशों ने हम पर प्रतीबन लगाये थे रूस को छोड़ कर फिर 1998 में अटल बिहारी वाजपई की सरकार ने 11 मई और 13 मई 11 मई और 13 मई को मिशन शक्ति के नाम से परमानुबम लाल लालियो परमानुबम और हाइड्रोजन बम का परिक्षन किया था भारत उन देशों की सुची में शामिल हो गया जिनके पास हाइड्रोजन बम भी है तो 11 और 13 मई को मिशन शक्ति 1998 में परिक्षन हुआ था भारतिय परमानुशस्त्र कारिक्रम किसी भी देश पर हमला करने के लिए नहीं बलकि सेल्प डिफेंस का प्रोग्राम माना जाता है परमानुबम सेना के हाथ में नहीं बलकि सरकार के हाथ में हैं क्योंकि हमारे देश में परमानुबम का उपियो करना है या नहीं ये राजनेतिक इकाई तय करती है राजनेतिक इकाई मतलब प्रधान मंत्री और उनकी अध्यक्षता में बनाई गई कैबिनेट की समीति उसके नीचे एक और समीति है जिसमें तीनों सेना के अध्यक्ष होते हैं महतुपुर्ण सची होते हैं और वो सला देते हैं इन्हें कि आपने परमानु बम उपियोग करना चाहिए या नहीं पर इनकी सला बाध्यकारी नहीं होती हैं अंतिम निर्ने राजनेति के नागरी को द्वारा चुनी गई सरकार का होता है भारत पहले परमानु बम का प्रयोग नहीं करेगा लेकिन आत्मरक्षा के लिए अंतर राश्ट्य समझोते पर हस्ताक्षर किये भिना ही भारत इन समझोते का पालन करता हैं भारत के परमानु बम नियूंतम शम्ता वाले है लेकिन जैविक रास्ताईनी खमले अगर भारत पर हुए तो भारत उसका जवाब परमानु बम से देगा फिर विश्व में इस परमानु बम की होड और हतियारों की होड को कम करने के लिए कई प्रकार की संधिया भी आई सबसे पहली संधी है परमानु अप्रसार संधी नौन प्रोलिफरेशन ट्रिटी ये इतनी बदमाश वाली संधी है न कि इसमें पहले से विश्व को दो भागों में बाटा गया है एक है परमानु हतियार संपन्न देश जिसमें पाँच देश है जिने की युनाइटेड ने इस विक्सित नहीं करेगा तो हमने का भी ये कौन सी भेदबावाली नीती चल रही है उनको भी मना करो बन करो उनसे कहो कि हतियार खतम कर डाले वो परमानु बंके हम भी नहीं बनाएंगे हमने हाथ साइन नहीं कि हमने साइन नहीं कि पाकिस्तान का आर्गुमेंट ही कि भा संदी पर 1968 में हस्ताक्षर किये गए 1970 से प्रभावी है 191 कंट्री इसमें शामिल है भारत ने संदी पर हस्ताक्षर नहीं किये है भारत कहरा भी भेदबावपुर्ण है भारत का विचार है कि NPT संदी भेदबावपुर्ण है तो इसमें शामिल होना उचित नहीं है हमारे प शर्मानु शक्ती संपन्द नहीं उन्हें सिर्प उन पर ही नियंत्रन की बात करती है जब कि पहले इन पाचों पर नियंत्रन करिए तो उन्हें ने नंपीटी पर साइन नहीं किये फिर दूसरी स्ट्रेड दूसरी ट्रिटी है इस ट्रैटजिक आम्स लिमिटेशन टॉक अमेरिका और रूस शीत युद्ध में अमेरिका और रूस ने इतने हतियार बढ़ा लिये थे न कि इनसे रिक्वेस्ट की लोगों ने कि भी क्या चाहते हो पूरी पूरी पृत्वी खत हो जाए तब जाकर इन्होंने अपने हतियार कम के सामरीक हतियारों पर प्रतीबन लगाना 1972 में हस्ताक्षर हुए वर्तमान में अप्रभावी क्योंकि अब इसका नवीनी करन नहीं हुआ तो सौल्ट आई फिर मिसाइल टेक्नलोजी कंट्रोल रिजिम MTCR जिसके तरत कहा ग लेकिन कोई भी देश जिसके पास यह टेक्नलोजी है वह किसी दूसरे देश को नहीं देगा मिसाइल टेक्नलोजी कंट्रोल रिजिम 1987 में जी सेवन देशों के द्वारा फिर 12 विक्सी देशों ने मिलकर आन्वीक हतियारों के प्रसार को रोकने के लिए समझोता किया MTCR 2016 में भारत MTCR का पूर्ण सदस्य बन गया है फिर स्टार्ट संदी अमेरिका और रूस के बीच में हुई थी परमानु हतियारों को रोकने के लिए 1991 में स्टार्ट वन हुआ था और अभी स्टार्ट टू की बात चल रही है विस्तार करने का प्रस्ताव रखा है रूस ने भी सहमत ही दिये 12-1200 परमानु बं बना चुके गरीब लो पाच परमानु बं में प्रुत्वी कभी जिन्दगी नहीं देख पाएगी पर ये गरीब 12-1200 परमानु बं बना चुके हैं केवल हवाबाजी में केवल हवाबाजी में तो स्टार्ट और सॉल्ट अमेरिका और रूस के बीच में फिर सीटी बीटी आई इस संदी का कहना है कि परमानु परिक्षन पर भी बैन कर दो भारत ने कहा कि कुछ देशों के पास सूपर कम्प्यूटर हैं जो छोटे से परिक्षन से भी बता सकते हैं कि उनके परमानु बं की ताकत कितनी हैं अगर बैन करना है तो सब कुछ बैन करो न हम तो पूर्णा निशस्त्री करन के लिए कभी भी तयार हैं यह ऐसे अधूरे बैन क्यों लगाते हों हमने सपर भी साइण न ही किया चूबीस सितंबर नाइंटीसिक्स को अस्तित्व में आई भारत पाकिस्तान सीटीविटी पर स्थाक्षर नहीं किया इज्रैल ने भी नहीं किआ हैं परमानू परिक्षणों पर प्रतिवन सदसे देश अपने नियंतर 2020 unless की गई हैं पिचले वर्ष में रख्षा मंत्राले ने रक्षा उत्पादन और निर्यात सववर्धन निती 2020 का मसोदा तयार किया और इस निति के तघ्र को आत्म निर्वर बनने और निर्यात के लिए देश की रक्षा उत्पादन शम्ताओं पर ध्यान केंद्रित करने के लिए अतिव्यापी मार्गदर्शक दस्तावेच के रुप में माना गया है हम विश्व के उन देशों में शामिल हैं जो रक्षा उत्पादों को सबसे ज्यादा खरीदते हैं मेरे लाल लाली हो इसलिए 2020 की पॉलिसी महत्वपुर्ण है क्योंकि इस पॉलिसी में पहली बार कहा गया कि हम बेचना चाहते हैं हतियारों को और आत्म निर्भर बनना चाहते हैं सशस्त्र बलो की आवशक्ता को पूरा करना गतीशिल मजबूत प्रतिसपर्दी रक्षा उद्योग विक्सित करना आयात पर निर्भरता कम करना मेकिन इडिया पहल को आगे बढ़ाना और रक्षा उत्पाद के निर्याद को बढ़ाव दिया जाएगा घरेलू रक्षा उद्यों को चार लाग करोड के कॉंट्रेक्ट दिये गए बविश्यम्यान रक्षा उत्पादों पर भी बैन लगेगा इससे बेनिपिट होगा कि भारत का पैसा भारत के कम्पनियों में जाएगा बही घुमा पिराकर भारत में रहेगा न पर विदेशों को पैसा नहीं जाना चाहिए बावन हजार करोड रुपए के अलग से बजट किया गया है तो एक तरीके से बैन लगाने का मतलब है कि हम अब आयात नहीं करना चाते हैं पिछले वर्ष अगस्त में भारत के रक्षा मंत्राले ने स्वदेशी उत्पादन को बढ़ावा देने और रक्षा उत्पादन में भारत को आत्म निर्वर बनाने के लिए 101 रक्षा उपकरनों के आयात पर प्रतीबन लगा दिया अब इन रक्षा उपकरनों को किसी देश से नहीं खरिदा जा सकेगा बलकिन के आपूरती घरिरी स्थर पर की जाएगी इस प् भारत रक्षा उपकरनों के आयात के मामले में विश्व का दूसरा सबसे बड़ा देश था मतलब सबसे ज्यादा सौधी अरब ने हतियार खरीदे थे और उसके बाद भारत ने सबसे ज्यादा हतियार खरीदे फिर मिश्र ऑस्टेलिया अरजेलिया और चाइना अरजेलिया और चाइना इन लोगों ने हतियार खरिदे सबसे ज्यादा हतियार खरिदे हैं सौधी अरब ने उसके बाद भारत ने उसके बाद भारत ने और सबसे बड़ा विक्रेता देखना भारत का सबसे बड़ा विक्रेता रूस हैं हमें सबसे ज्यादा हतियार बेच कर चला जाता है के दूसरे नमबर पर इस्राइल हमें हतियार बेशता हैं और तीसरे नमबर पर अमेरिका शरकार के इस निर्नाइका महत्वए रक्षा शेत्र में विधेशी मुद्रा-बंडार्सुरक्षित करना भाविश्य में भारत निर्याद भी कर सकता है रोजगार की आउसर बनेंगे घरेलू इकाईयों में सकारात्मक प्रतिसपर्दा होगी तो आत्म निर्बर भारत बनेगा FDI को भी बढ़ा दिया गया है कि विदेशी कमपनिया भारत में आकर कमपनी डाले तो भी हम उस अतियार को मानेंगे कि वो भारत का है क्यूंकि वो अगर विदेशी कमपनी भारत में उत्पादन करेगी तो मेकिन इंडिया तो होई जाएगा 2020 में केंद्र सरकार ने आटोमेटिक रूट के तर्थ रक्षा शेत्र में प्रत्यक्ष विदेशी निवेश को 49 प्रतिशत की सीमा को बढ़ा कर 54 प्रतिशत कर दिया है आटोमेटिक में जबकी बाकी रास्ते से सव परसें कर दिया गया है राष्टिय सुरक्षा की भी शर्ट जोड़िये की भी सुरक्षा जहां पर प्रश्ण चिनना आ जाएगा कि राष्टिय सुरक्षा को खत्रा है तो FDI कम भी किया जा सकता है इस शर्थ के अनुसा रक्षा शेत्र में विदेशी निवेश रास्ट्य सुरक्षा के आधार पर जाच के अधीन होगा मतलब जो भी देश जो भी कमपनी रक्षा शेत्र में निवेश करेगी तो हम उसके निवेश को जाच सकते हैं कि इसके हतियार कही गलत हातों में तो नहीं जा रहे हैं साती सरकार के पास रक्षा शेत्र में किसी भी ऐसे विदेशी निवेश की समिक्षा करने का अधिकार सुरक्षित होगा जो रास्टिय सुरक्षा को प्रभावित कर सकता है। खोलना चाता है रक्षा शेत्र में और वो जानना चाता है कि भारत को किन हतियारों की जरुवत पड़ती हैं तो इस पोर्टल पर जानकारी है। उद्योग उस दिशा में रक्षा उपकरनों का निर्मान कर सकेंगे। भारती उद्योगों को सेना की रक्षा उपकरन संबंदी आवशकताओं के बारे में जानकारी मिलेगी। उसी के अनुरूप उत्पादन की दिशा में आगे बढ़ा जा सकेगा। विदेशी आयात पर निर्भरता कम होगी आत्म निर्भर भारत। बस अब इसमें एक छोटी सी बात रहे गई फैक्ट के रूप में जो मेरी टीम शायद अविलेबल नहीं करा पाई। साइन्स एंड टेक्नोलोजी में डिफेंस टेक्नोलोजी पूरी तरह से कम्प्लीट होता है। रिवीजन करते चलिएगा, पढ़ते चलिएगा, बाकी इसमें जैसे इंद्र होता है भारत और रूस के बीच में तो आप लोग ज़रा कमेंट्स बॉक्स भर दीजेगा। शेर जरूर करिएगा क्योंकि जिस उम्मीद से मैंने इसको आज लिया था, मुझे उम्मीद नहीं थी, लगबख मैंने 3000 बच्चों का टारगेट सोचा था कि डिफेंस टेक्नोलोजी कई बार बच्चे कमेंट्स करते थे, कि सर साइन्स टेक अप कम्प्लीट करवाएंगे, तो आज मैंने डिफेंस टेक्नोलोजी को कम्प्लीट किया है, यदि इस पर व्यू अच्छे नहीं आए, तो फिर आप जानते कि मास्टर क्लास को केवल व्यू के लिए लेता है, व्यू का मतलब आप लोगों का ज्यादा से ज्यादा भला जिस विशय में होगा, मैं उस वि चाहते हैं, सभी को बे स्टॉप लख, बाइ, गुड़नाइट,